जैव प्रक्रम या life processes क्या होती है? हम जानते हैं कि जो कोशिकाएँ होती हैं या सेल्स होते हैं वो जीवन का आधार होते हैं, और सभी जीव किसके बने हैं? कोशिकाओं के ही बने हैं। और हमें यह भी पता है कि कई कोशिकाएँ मिलकर क्या बनाती है? ऊतक बनाती है, और कई सारे ऊतक मिलकर अंग बनाते हैं, और हर एक अंग का जीवन के लिए एक विशेष कार्य होता है। जैसे दांत भोजन चबाता है, आंख देखने का काम करती है। समय और पर्यावरण और वातावरण के प्रभाव से क्या होता है, ये संरचनाएँ विघटित होती रहती है। तो फिर क्या होता है कि इनको रिपेयरिंग और मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है, और यही रिपेयरिंग या मेंटेनेंस जो है, जिसको हम मेंटेन कह रहे हैं, तो वो जैव प्रक्रम या life processes का एक पार्ट होता है। तो आप हम समझेंगे कि ये जैव प्रक्रम वास्तव में क्या होता है। होता क्या है कि जो कोई भी जीव है उसका शरीर जो है वो बहुत ही एक बहुत सुव्यवस्थित और जो सुगठित संरचना हम कह सकते हैं, जो निरंतर एक्टिव रहता है और वर्क करते रहता है। या शरीर अपना जीवन को जीना भी एक life processes का पार्ट रहेगा। तो इस हेतु जीवन में जीवों को क्या करना पड़ता है कि अपना रिपेयरिंग करना पड़ता है और मेंटेनेंस करना पड़ता है। जैसे गाड़ियाँ होती है तो क्या होता है, उनका गाड़ियों को चलना होता है तो वो उनको रिपेयरिंग भी चाहिए, उनको मेंटेनेंस भी चाहिए। ऐसे ही जीवों में जो शरीर होता है उसके जो अंग है वो काम करते हैं, तो उनको भी रिपेयरिंग और मेंटेनेंस की ज़रूरत पड़ती है ताकि वे किसी भी प्रकार की जो क्षति या टूट फूट है उससे शरीर को बचा सके या रोक सके, या अगर हो गई है तो उसे ठीक कर सके और शरीर नियमित रूप से ठीक दशा में क्या करे, काम करता रहे। तो ये जो प्रक्रम होते हैं, जो प्रक्रम मिलजुल कर मेंटेनेंस का काम करते हैं, उन्हें हम कहते हैं जैव प्रक्रम। तो वे सभी प्रोसेसेस या प्रक्रम जो सम्मिलित रूप से मेंटेनेंस का काम करते हैं जैव प्रक्रम कहलाते हैं। जैसे पोषण है, nutrition है, श्वसन, रेस्पिरेशन, वहन, ट्रांसपोर्टेशन, उत्सर्जन, एक्सक्रीशन, ये जितने भी हैं ये सारे के सारे क्या हैं, जैव प्रक्रम या life process है जो सम्मिलित रूप से मिलकर मेंटेनेंस का काम करते हैं। अब जैसे एक एक करके हम बात करें, मान लीजिए तो स्टार्ट करें, जैसे हम पोषण से स्टार्ट करें तो क्या होता है, जीवों को सभी कार्यों के लिए क्या होता है, ऊर्जा की आवश्यकता होती है। जब वो कुछ काम कर रहा हो तब भी, और जब वो नहीं कर रहा हो, लेटा हुआ हो तब भी, मतलब लेटे हो तब भी, कुछ काम कर रहे हो तब भी, आ, खेल रहे हो, खेल रहे हो तब भी, या कुछ एक्सरसाइज कर रहे हो तब भी, हर परिस्थिति में क्या होता है, एनर्जी की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है। मतलब कुल मिलाकर शारीरिक क्रियाओं के लिए ऊर्जा की आवश्यकता होती ही है और वो ऊर्जा प्राप्त होती है पोषण। तो जीवों में क्या है कि भोजन ग्रहण करने और उसका उपयोग करके ऊर्जा प्राप्त करने की जो प्रक्रिया है या जो प्रक्रम है उसको पोषण या nutrition हम कहते हैं। तो ये एक life process का भाग रहेगा पोषण। उसके बाद में दूसरा हिस्सा हम बताते हैं कि जो श्वसन है, रेस्पिरेशन, वो है कि शरीर के बाहर से आप ऑक्सीजन को ग्रहण करें और कोशिकीय आवश्यकता के अनुसार उसका खाद्य स्रोत के विघटन में उपयोग कर लें, तो वो कहलाता है श्वसन। मतलब पोषक तत्वों या न्यूट्रिएंट्स से एनर्जी लेने की जो प्रक्रिया है उसको हम सरल शब्दों में कह सकते हैं श्वसन, और ये सेल के अंदर होने वाली प्रक्रिया है। उसके बाद में जो तीसरी जो प्रक्रिया है जो महत्वपूर्ण जैव प्रक्रम के अंतर्गत आती है वो है ट्रांसपोर्टेशन। मतलब शरीर के विभिन्न भागों में भोजन और ऑक्सीजन को एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने का प्रक्रम जो है वो वहन या ट्रांसपोर्टेशन कहलाता है। हमें पता है कि जो रुधिर है, blood है, वो भोजन, ऑक्सीजन और अन्य वर्ज्य पदार्थों का परिवहन करता है। तो ये ट्रांसपोर्टेशन का पार्ट हुआ कि शरीर के सभी अंगों तक हम भोजन और ऑक्सीजन को ले जाएं। उसके बाद है उत्सर्जन, एक्सक्रीशन। मतलब उत्सर्जन में क्या हो रहा है कि जैसे जो रासायनिक अभिक्रियाएं होती है, है ना, उन अभिक्रियाओं में जो कार्बन सोर्सेज और ऑक्सीजन का जो प्राप्त करने के लिए हम रासायनिक अभिक्रियाएं होती है हमारी बॉडी के अंदर, तो उसमें क्या होता है कि जो कार्बन सोर्सेज और ऑक्सीजन है उनका उपयोग ऊर्जा प्राप्ति के लिए होता है। तो फिर ऐसे में क्या होता है कि कुछ वर्ज्य गैसें जैसे कार्बन डाइऑक्साइड, उपापचयी वर्ज्य पदार्थ जैसे यूरिया आदि बनते हैं, तो वो न केवल शरीर के लिए या शरीर की कोशिकाओं के लिए अनुपयोगी बल्कि हानिकारक भी होते हैं। तो ऐसे अपशिष्ट उत्पादों को जो शरीर से बाहर निकालने का काम होगा वो कहलाएगा उत्सर्जन। तो ये सभी क्या है, जैव प्रक्रम का हिस्सा है और ये सभी सम्मिलित रूप से शरीर को चलायमान रखने और उसका मेंटेनेंस करने का काम करते हैं। तो ये है हमारा जैव प्रक्रम। धन्यवाद। स्वयंपोषी पोषण, autotrophic nutrition और विषमपोषी पोषण, heterotrophic nutrition में अंतर देखते हैं। क्या फ़र्क है इन दोनों में? इस पोषण के इन दो प्रकारों में क्या अंतर है? स्वयंपोषी पोषण, autotrophic nutrition और विषमपोषी पोषण, heterotrophic nutrition में हम अंतर करने जा रहे हैं। पोषण की ये जो विधि होती है जिसको हम स्वयंपोषी पोषण कहते हैं, इसमें नाम से ही पता चल रहा है ऑटोट्रोफिक, स्वयंपोषी, मतलब जीव अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो जो जीव अपना भोजन स्वयं बनाते हैं वो कहलाते हैं स्वयंपोषी जीव। और ये इस प्रकार का जो पोषण होता है या पोषण की ये विधि कहलाती है स्वयंपोषी पोषण। जैसे सभी हरे पौधे, युगलिना आदि जो है वो क्या करते हैं, स्वयंपोषी पोषण के अंतर्गत ही अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। हमें पता है हरे पौधे स्वपोषी होते हैं और इनकी पत्ती की क्लोरोफिल युक्त जो कोशिकाएं होती है वो सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल से कार्बोहाइड्रेट का क्या करती है, संश्लेषण करती है और इस क्रिया को हम बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण। तो यह स्वयं पोषी पोषण का अच्छा उदाहरण है जिसमें पौधे अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। तो ये पोषण की वह विधि जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं बनाते हैं, स्वयं पोषी पोषण कहलाता है। और ऐसे जीवों को हम कहते हैं कि ये स्वयं पोषी जीव हैं, जैसे कि सभी हरे पौधे और युगलिना इसमें आप ले लीजिएगा, ये स्वयं पोषी और भी अन्य आदि आप इसके उदाहरणों में दे सकते हैं। और विषमपोषी पोषण जो होता है, ये पोषण की वह विधि होती है जिसमें जीव अपना भोजन स्वयं नहीं बनाते हैं, बल्कि वो क्या करते हैं, पौधों और जंतुओं से पोषण प्राप्त करते हैं। कभी पौधों से पोषण ले लेते हैं, कभी जंतुओं से ले लेते हैं। तो ऐसा विषमपोषी पोषण, ये जो पोषण होता है इसको हम बोलते हैं विषमपोषी पोषण। और ऐसे जीव जो है वो विषमपोषी कहलाते हैं। जैसे युगलिना को छोड़कर सभी जंतु, क्योंकि युगलिना को हमने इधर ले लिया है, अमरबेल और रेफ्लिसिया आदि जो है, चंदन भी आंशिक परजीवी है। तो ये ऐसे हैं जो हेटेरोट्रोपिक nutrition या विषमपोषी पोषण प्राप्त करते हैं और विषमपोषी कहलाते हैं। जैसे कि यहाँ ये आप अमरबेल को देख रहे होंगे। चलिए अब आगे एग्जाम्पल लेते हैं, आगे समझते हैं इनमें और क्या अंतर है। तो इसमें हम देखते हैं कि ये आ, इसमें भोजन निर्माण हेतु हरित लवक पाया जाता है। किसमें? स्वयं पोषी पोषण में। कुछ रसायन संश्लेषी को छोड़ दें तो अधिकांश में ऐसा होता है। तो इसमें भोजन निर्माण हेतु हरित लवक पाया जाता है और इसमें भोजन निर्माण हेतु हरित लवक नहीं पाया जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट हो जाएगा कि इसमें भोजन निर्माण के लिए हरित लवक होता है, इसमें भोजन निर्माण के लिए हरित लवक नहीं पाया जाता। मतलब इस प्रकार का जो पोषण है उसमें ऐसा होता है, हरित लवक पाया जाता है, इसमें हरित लवक नहीं पाया जाता है। फिर और महत्वपूर्ण है कि ये स्वयं पोषी पोषण को कौन प्रदर्शित करता है। जैसे हम कहते हैं ना सभी हरे पौधे, तो इस इस पोषण को प्रदर्शित करने वाले कौन है? हरे पौधे तो उत्पाद उत्पादक कहलाते हैं। तो ये हो गए आपके उत्पादक। तो इसको जो प्रदर्शित करते हैं उनको हम कहते हैं उत्पादक। तो ये उत्पादक जो है वो आपका क्या करते हैं, स्वयं पोषी पोषण को प्रदर्शित करते हैं। और जो विषमपोषी पोषण है उसको प्रदर्शित करने वाले जीव कहलाते हैं उपभोक्ता। तो ये उत्पादक हैं और ये क्या कहलाते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं। तो ये जो पोषी स्तर में जो उत्पादक हैं ये स्वयंपोषी पोषण को प्रदर्शित करते हैं, और ये जो ऊपर के देखिए प्राथमिक, द्वितीय, तृतीय, ये उपभोक्ता हैं। तो ये आपके जो है ये क्या करते हैं, विषमपोषी पोषण को प्रदर्शित करते हैं। और इसमें यहाँ देख ही रहा है, ये पोषण स्तर में आप देख रहे हैं कि इस पोषण को जो प्रदर्शित करने वाले जीव है वो खाद्य श्रृंखला में कहाँ होते हैं, प्रथम पोषी स्तर पर होते हैं। उत्पादक ये प्रथम पोषी स्तर पर हैं। और जो छोटे मांसाहारी हैं, सॉरी, जो शाकाहारी हैं वो प्राथमिक उपभोक्ता हैं, वो द्वितीय पोषी स्तर पर होते हैं।
और इसके बाद आप देखिए कि जो छोटे मांसाहारी हैं, अर्थात जो द्वितीय उपभोक्ता हैं, वो तीसरे पोषी स्तर पर हैं। और सबसे ऊपर देखिए ये बड़े मांसाहारी हैं, अर्थात ये तृतीय उपभोक्ता हैं और ये चौथे पोषी स्तर पर होते हैं, अर्थात ये चौथे पोषी स्तर का निर्माण करते हैं। तो इस तरीके से पोषी स्तर में भी हम देखते हैं कि जो प्रथम पोषी स्तर है उस पर कौन है, उत्पादक हैं, और वो हमारे जो स्वयं पोषी पोषण को प्रदर्शित करने वाले जो जीव है वो यहाँ प्रथम पोषी स्तर पर होते हैं। और द्वितीय, तृतीय और आ, जो चतुर्थ पोषी स्तर है, सेकंड, थर्ड और फोर्थ, इस पर जो होते हैं प्राथमिक उपभोक्ता, द्वितीय उपभोक्ता, तृतीय उपभोक्ता, ये विषम पोषी पोषण को प्रदर्शित करने वाले जीव होते हैं। और साथ में एक और महत्वपूर्ण बात हम कहेंगे कि इस पोषण को प्रदर्शित करने वाले जीव प्रकाशिक स्वयंपोषी और रसायन स्वयंपोषी होते हैं। मतलब ये हम कह रहे हैं कि ये जो होते हैं ये आ, दो तरीके से, दो तरीके के जीव होते हैं, एक प्रकाशिक स्वयंपोषी होते हैं और एक आपका ये होते हैं रसायन स्वयंपोषी। तो ये आ, और यहाँ जो है आप कहेंगे कि इसमें जो होते हैं वो कौन होते हैं, इसमें होते हैं इस पोषण को प्रदर्शित करने वाले जीव परजीवी, मृतजीवी और सहजीवी होते हैं। परजीवी, अभी आपने अमरबेल का उदाहरण लिया है ना, वो मृतजीवी जो आ, मृत पदार्थों से पोषण प्राप्त करते हैं, कवक या फंजाई कहलाते हैं। और सहजीवी क्या होते हैं, जो जैसे लाइकेन में वो शैवाल और कवक है ना, तो ये सहजीवी होते हैं। और इसमें किसको लिया आपने, इसमें लिया प्रकाशिक स्वयंपोषी और रसायन स्वयंपोषी को। प्रकाशिक स्वयंपोषी तो हम समझ गए कौन है, जो हमारे हरे पौधे हैं। और रसायन स्वयंपोषी स्वयंपोषी जो है वो कौन है, तो रसायन स्वयंपोषी के अंतर्गत जो है हमारे आते हैं कुछ ऐसे जो बॉटम ऑफ the ocean में जो रहने वाले जो जीव होते हैं वो इसके अंतर्गत आते हैं। तो ये हमारे स्वयंपोषी और विषमपोषी पोषण में अंतर है। और इसमें खास बात आप देखिए, मैंने यहाँ जो आप तीन नंबर, चार नंबर और पाँच नंबर पॉइंट को देखिए तो इस पोषण को प्रदर्शित करने वाले जीव, देखिए आप तीन नंबर, चार नंबर और पाँच नंबर में दोनों जगह मैंने ऐसा लिखा है, बस केवल यहाँ ये लाइन आपकी चेंज होगी। उत्पादक कहलाते हैं, उपभोक्ता कहलाते हैं। खाद्य श्रृंखला में प्रथम पोषी स्तर पर होते हैं, खाद्य श्रृंखला में द्वितीय, तृतीय और चतुर्थ पोषी स्तर पर होते हैं। प्रकाशिक स्वयंपोषी, प्रकाशिक स्वयंपोषी और रसायन स्वयंपोषी होती है, इसमें परजीवी, मृतजीवी और सहजीवी होते हैं। और अगर आपको केवल स्वयंपोषी और विषमपोषी में अंतर करने को आए तो आप इसमें आ, इसमें बहुत अच्छे से लिख सकते हैं कि यहाँ देखिए ये ये सारे के सारे देखिए ये स्वयंपोषी की डेफिनेशन हो गई है ना, इसमें हरित लवक होता है। ये ये देखिए ये जो है उत्पादक होते हैं स्वयंपोषी, ये उपभोक्ता होते हैं, ये स्वयंपोषी की प्रॉपर्टी है।
ये जो आपने ब्लू से लिखे हुए हैं सब, ये देखिए, ये यहाँ देखिए, ये सब स्वयं, ये स्वयंपोषी की प्रॉपर्टी और इधर ये विषमपोषी की प्रॉपर्टी है। मतलब आप ऑटोट्रोपिक और हेट्रोट्रोपिक में भी अंतर कर सकते हैं और autotrophic nutrition और heterotrophic nutrition, मतलब स्वयंपोषी पोषण और विषमपोषी पोषण में भी अंतर के यही बिंदु हैं और स्वयंपोषी और विषमपोषी में अंतर भी इन्हीं बिंदुओं के आधार पर आप कर पाएंगे। धन्यवाद। प्रकाश संश्लेषण, photosynthesis. पादपों में जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनका संश्लेषण उनकी पत्तियों में होता है। कहां होता है? पत्तियों में। पत्तियां वास्तव में क्या है? जो पादप होता है उसकी खाद्य फैक्ट्रियां हैं ये पत्तियां। तो पत्तियां पादप की क्या होती है? खाद्य फैक्ट्रियां होती है। आप समझ रहे हैं खाद्य फैक्ट्री का मतलब यहां पर भोजन बनता है। तो ये कैसे बनता है? हमें पता है कि ये सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है। प्रकाश संश्लेषण के लिए सूर्य का प्रकाश बहुत जरूरी है। तो सौर ऊर्जा जब मिलती है तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है। वास्तव में होता क्या है कि जो मिट्टी होती है, मृदा, उसमें जो जल और खनिज होते हैं, यहां नीचे की तरफ देखिए चित्र में, तो मृदा में उपस्थित जो जल और खनिज है वो जल, वो जड़ मूल द्वारा अवशोषित होकर वाहिकाओं के माध्यम से पत्तियों तक पहुंचाए जाते हैं। तो हमें पता है कि जल और खनिज लवणों का जो परिवहन होता है वो एक विशेष प्रकार के ऊतक जाइलम के द्वारा होता है। तो जो मृदा में उपस्थित जल एवं खनिज लवण है वो अवशोषित होते हैं और तने के जरिए वाहिकाओं के माध्यम से कहां पर आ जाते हैं, वो पत्तियों तक पहुंचाए जाते हैं। तो हमारे पास एक तो हो गई सौर ऊर्जा, फिर हमने जड़ों के द्वारा क्या लिए, जल एवं खनिज। तो प्रकाश संश्लेषण में सौर ऊर्जा और जल एवं खनिज जड़ द्वारा। फिर उसके बाद में पत्ती की सतह पर जो सूक्ष्म रंध्र होते हैं, यहां इस जगह जो सूक्ष्म रंध्र होते हैं पत्ती की सतह पर, वो वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड जो है वहां से उसके अंदर प्रवेश करती है। इस तरीके से कार्बन डाइऑक्साइड इसमें क्या करती है, प्रवेश करती है। तो जो पत्ती की सतह पर जो सूक्ष्म रंध्र होते हैं उन रंध्रों द्वारा जो वायु में उपस्थित कार्बन डाइऑक्साइड है वो अंदर प्रवेश कर जाती है।
और फिर क्या होता है, फिर पत्तियों में एक हरा वर्णक होता है जिसे हम क्या बोलते हैं, जिसे हम कहते हैं क्लोरोफिल। तो पत्तियों में ये जो क्लोरोफिल होता है ये सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा का संग्रहण करने में पत्ती की क्या करता है, मदद करता है। तो अब पत्ती को क्लोरोफिल भी मिल गया, क्लोरोफिल की मदद से जो है सूर्य का प्रकाश भी एकत्र करने में मदद मिल गई। तो इस प्रकार से अब हमारे पास में सौर ऊर्जा हो गई, कार्बन डाइऑक्साइड हो गई, है ना, और फिर क्या हुआ, पत्तियों से क्लोरोफिल मिल गया, और यहां जो जड़ है वहां से अवशोषित होकर क्या मिल गया, जल एवं खनिज भी मिल गया। तो प्रकाश संश्लेषण के लिए यही सब मूल चीजें हैं। अब क्या हुआ कि पत्ती क्या करती है कि जो सूर्य का प्रकाश उसको मिला है, है ना, क्लोरोफिल की मदद से, वो उस ऊर्जा का जो उपयोग है वो जल यहां से, ये जो जमीन से जो जड़ से जो जल आया है वो, और वायु से जो कार्बन डाइऑक्साइड मिली है वो, उसकी मदद से खाद्य संश्लेषण करती है। और चूंकि यह खाद्य संश्लेषण किसकी उपस्थिति में होता है, सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में होता है, इसलिए हम इसको बोलते हैं प्रकाश संश्लेषण। अब वास्तव में हम समझ गए कि प्रकाश संश्लेषण के लिए क्या-क्या जरूरी है। तो सूर्य का प्रकाश जो सौर ऊर्जा हमें प्राप्त होगी, और जड़ द्वारा अवशोषित हुए वाहिकाओं के माध्यम से पत्तियों तक जाने वाले जल एवं खनिज, पत्तियों में उपस्थित क्लोरोफिल जो सूर्य के प्रकाश की ऊर्जा का संग्रहण करने में पत्ती को मदद करेगा, और वायु से ये पत्ती की सतह पर जो सूक्ष्म रंध्र है उसमें आने वाली कार्बन डाइऑक्साइड, इन सब के द्वारा जो है ये पौधे अपना भोजन बनाते हैं। इसे स्वपोषी पोषण कहते हैं। तो हमने अब प्रकाश संश्लेषण की परिभाषा को अगर हम संक्षिप्त में देखना चाहें तो हम कहेंगे कि पत्ती की जो क्लोरोफिल युक्त कोशिकाएं हैं, ये क्लोरोफिल युक्त कोशिकाएं ये सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में कार्बन डाइऑक्साइड और जल से क्या करती है, कार-, कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण करती है, अर्थात अपने लिए ग्लूकोज बना लेती है, और इस प्रक्रम को हम कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। तो कार्बोहाइड्रेट का संश्लेषण कहलाता है प्रकाश संश्लेषण, प्रकाश की उपस्थिति में। और हमने समझा कि ये जो पत्तियों में जो क्लोरोफिल युक्त कोशिकाएं होती है, ये सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में इस कार्बन डाइऑक्साइड को और जल का, जल को लेकर इनसे कार्बोहाइड्रेट का क्या करती है, संश्लेषण करती है, और इस प्रकार से ये पौधे अपना भोजन तैयार करते हैं। इस क्रिया को कहते हैं प्रकाश संश्लेषण। अगर हम समीकरण के रूप में देखना चाहें तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल, सूर्य का प्रकाश क्लोरोफिल जो पत्तियों में है और वो बनाता है कार्बोहाइड्रेट और ऑक्सीजन मुक्त होती है इस प्रक्रिया के दौरान, जो हमारी प्राणवायु है, और ऊर्जा मिलती है। अगर हम समीकरण के रूप में देखें तो six C O two plus twelve H two O, सूर्य का प्रकाश chlorophyll, C six H twelve O six carbohydrate plus six O two plus six H two O plus ऊर्जा। इस तरीके से हम प्रकाश संश्लेषण को समझते हैं। धन्यवाद। Class tenth science, eighth science और बायोलॉजी के अध्ययन में अमीबा में पोषण या nutrition इन अमीबा का बड़ा महत्व है। जनरल नॉलेज की दृष्टि से भी ये बहुत महत्वपूर्ण है। तो अमीबा में पोषण, nutrition इन अमीबा कैसे होता है, ये कैसे इसकी क्रियाविधि है, इसे समझते हैं। Nutrition इन अमीबा, अमीबा में पोषण। अमीबा वास्तव में क्या है कि ये जलाशयों में पाया जाने वाला, पॉन्ड्स में पाया जाने वाला एक कोशिक जीव है। सिंगल सेल्ड होता है अमीबा, एक कोशीय होता है। तो एक कोशिक जीव हम इसको कह सकते हैं। पैरामीशियम के साथ साथ अमीबा भी एक कोशिक जीव होता है और ये जलाशयों में पाया जाता है। अमीबा की जो कोशिका होती है, इस कोशिका में चूंकि ये एक ही एक कोशिक है तो इसमें एक, एक कोशिक जीव है और इसमें ये इस तरीके से यहाँ इसकी कोशिका झिल्ली होती है, जिसको हम सेल मेम्ब्रेन कहते हैं। इसमें एक गोल डेंस न्यूक्लियस होता है, मतलब सघन केंद्रक होता है आप कह सकते हैं। ये इस तरीके से केंद्रक होता है, राउंडेड डेंस न्यूक्लियस बोलते हैं हम इसको, जिसे हम नाभिक भी कहते हैं। और साथ में इसके अंदर ये हाँ जो साइटोप्लाज्म है या कोशिका द्रव्य है, उसमें बुलबुले के समान बहुत सारी क्या होती है, इस तरह से रिक्तिकाएं, जिन्हें हम धानियाँ भी कहते हैं, वो होती हैं। और अमीबा निरंतर अपनी आकृति और स्थिति क्या करता है, बदलता रहता है। और ज़रूरत पड़ने पर यह एक या अधिक इस तरीके से देखिए, ये यहाँ देखिए, ये यहाँ देखिए, एक या अधिक उंगलियों के समान प्रवर्ध, फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस निकालता रहता है और इन्हें हम कहते हैं पादाप या कूटपाद।
ये पादाब या कूटपाद जो होते हैं, ये देखिए यहाँ, ये अमीबा को गति देने और भोजन पकड़ने में क्या करते हैं, मदद करते हैं। अमीबा जो होता है वो कुछ सूक्ष्म जीवों का, माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स का आहार करता है। तो ये हम देखें तो अमीबा का पूरा स्ट्रक्चर हमारे सामने है कि ये जलाशयों में पाए जाने वाला एक कोशिक सिंगल सेल्ड जीव है और अमीबा की जो कोशिका है उसमें एक कोशिका झिल्ली सेल मेम्ब्रेन होती है, एक गोल सघन केंद्रक राउंडेड डेंस न्यूक्लियस होता है और इसके जो, इसका जो कोशिका द्रव्य या साइटोप्लाज्म होता है उसमें ये इस तरीके से बुलबुले के समान, ये देखिए आप स्ट्रक्चर, ये स्ट्रक्चर कहलाती है इसकी धानियां या रिक्तिकाएं, वोक्यूल्स। और अमीबा का एक और नेचर होता है कि ये निरंतर अपने आकृति और स्थिति को क्या करता है, बदलता रहता है। और ये एक या अधिक, इस तरीके से देखिए आप, ये एक या अधिक उंगलियों के समान प्रवर्ध मतलब फिंगर लाइक प्रोजेक्शंस निकालता रहता है। तो ये जो प्रोजेक्शंस होते हैं या प्रवर्ध होते हैं, इन्हें पादाब या कूटपाद कहते हैं। सुडोपोडिया है, ये कृत्रिम पांव जिसको हम बोल सकते हैं। और ये इनको दो तरह से मदद करते हैं, एक तो गति देने में भी मदद करते हैं और दूसरा ये जैसे देखिए ये खाद्य कणों को इस तरीके से पकड़ने में भी, मतलब भोजन को पकड़ने में भी मदद करते हैं। अमीबा वस्तुतः कुछ सूक्ष्म जीवों का आहार करता है। अब ये कैसे होता होगा? होता क्या है कि जैसे ही कोई सूक्ष्म जीव जो अमीबा का भोजन है वो जैसे ही यहां इस तरीके से इसके पास आता है और जब अमीबा को भोजन का क्या होता है, आभास होता है, तो अपने चारों ओर वो क्या करता है, उस खाद्य कण को पकड़ने के लिए उस खाद्य कण के चारों ओर वो इस तरीके से अस्थायी पादाप विकसित करके क्या करता है, उसको निगल लेता है। तो वो इस फूड पार्टिकल को क्या करेगा, निगल लेगा। अब क्या होगा, जब वो फूड पार्टिकल निगल लेगा तो ये जो खाद्य पदार्थ है इसकी फूड वैक्यूल, ये देखिए व्हाइट कलर वाली जो देख रहे हैं आप फूड वैक्यूल, खाद्य रिक्तिकाएं, इन रिक्तिकाओं के अंदर वो आकर ट्रैप हो जाएगा या फंस जाएगा खाद्य पदार्थ।
अब ये जो फूड वैक्यूल्स होती हैं या खाद्य रिक्तिकाएं होती है, इनमें पाचक रस, डाइजेस्टिव जूस स्रावित होते हैं। तो क्या करेंगे वो डाइजेस्टिव जूस या पाचक रस? इन रिक्तिका के अंदर ही ये जटिल जो खाद्य पदार्थ हैं इनको सरल खाद्य पदार्थों में क्या करेंगे, बदलते चले जाएंगे। इन रिक्तिकाओं में जटिल खाद्य पदार्थों को सरल खाद्य पदार्थों में बदलते जाएंगे, जो फिर बाद में क्या होगा कि जो साइटोप्लाज्म है या जिसको हम कह रहे हैं कोशिका द्रव्य, उसमें वो डिफ्यूज हो जाएंगे या विस्तृत हो जाएंगे। और जो इस तरह से जो पचा हुआ भोजन होगा या फूड होगा वो धीरे धीरे अवशोषित होता रहेगा और अमीबा को वृद्धि, रखरखाव और इसमें उसका जो मल्टीपल करने में या गुणन करने में उसका उपयोग में आता रहेगा। और जो बिना पचा हुआ जो बच जाएगा, बिना पचा हुआ जो अपशिष्ट होगा, वो खाद्य रिक्तिका या इस फूड वैक्यूल से क्या होगा, कहाँ जाएगा, बाहर की ओर थ्रो कर दिया जाएगा या निकाल दिया जाएगा। वास्तव में होता क्या है कि ये जो खाद्य होता है ये बाहर निकालने के लिए क्या करता है कि ये कोशिका की सतह की ओर गति करता है। मतलब ये ये जो बचा हुआ खाद्य पदार्थ होगा तो ये कोशिका की सरफेस की ओर गति करता है और फिर वहां से ये बाहर निकाल दिया जाता है। इस प्रक्रिया को आइए हम और थोड़ा सा अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं। हमने अभी बात की थी कि अमीबा जो है वो किस तरीके से सूक्ष्म जीवों का आहार करता है। इसको हम स्टेप बाय स्टेप समझने की कोशिश करते हैं। जब वास्तव में क्या होता है कि ये जो अमीबा है, इस अमीबा को अपने आसपास फूड पार्टिकल या खाद्य कणों का आभास होता है, तो ये क्या करता है फिर इस तरीके से, देखिए अभी यहां शेप देखिए आप, अभी तो इसको केवल खाद्य कणों का अपने आसपास आभास ही हुआ है, और ये क्या करता है, जैसे ही इसको खाद्य कणों का अपने आसपास आभास होता है तो ये इस तरीके से देखिए आप, ये देखिए शेप, ये देखिए शेप, क्या किया इसने, जैसे इसको खाद्य कणों का अपने आसपास आभास हुआ तो इसने क्या करा, अस्थायी पादप विकसित कर लिए, और अस्थायी पादप विकसित करके क्या किया उसने, इस खाद्य पदार्थ को क्या कर लिया, निगल लिया। तो ये अस्थायी पादप विकसित करके उसने खाद्य पदार्थ को क्या कर लिया है, निगल लिया है, अपने अंदर की ओर खींच लिया है। तो प्रोसेस ये है कि जैसे ही उसके सामने उसको भोजन का आभास होता है, मतलब वो फूड को सेंस करता है, तो फिर वो क्या करता है कि अपने अस्थायी पादप को खाद्य पदार्थ के चारों ओर वो विकसित कर लेता है। फूड पार्टिकल के अराउंड जो है वो सूडोपोडिया को पुशेज आउट करता है। और फिर वो क्या करता है कि इसके बाद में अगली प्रक्रिया के रूप में क्या होता है कि जो खाद्य पदार्थ होते हैं वो खाद्य पदार्थ क्या होते हैं, देखिए यहां देखिए आप, ये आपको फूड वैक्यूल दिख रही होगी रिक्तिका। तो ये जो खाद्य पदार्थ हैं, ये खाद्य पदार्थ उसकी फूड वैक्यूल या खाद्य रिक्तिका में क्या होते हैं, फंस जाते हैं। अब जब ये खाद्य पदार्थ उसकी फूड वैक्यूल या खाद्य रिक्तिका में फंस जाते हैं तो खाद्य रिक्तिका के अंदर क्या होता है कि पाचक रस, डाइजेस्टिव जूसेस क्या करते हैं, जटिल खाद्य पदार्थों को सरल खाद्य पदार्थों में बदलते जाते हैं और फिर वो जो है कोशिका द्रव्य में वो विस्तृत होने लगता है। मतलब साइटोप्लाज्म में वो जो आपका सरल खाद्य पदार्थ हैं वो डिफ्यूज होने लगते हैं। और ये जो पचा हुआ खाद्य है यही क्या करता है, धीरे धीरे अवशोषित होते रहता है और अमीबा को वृद्धि में मदद करेगा, उसको गुणन में भी सहायता करता है। अब जो बचा हुआ खाद्य है, अमीबा को तो पोषण मिल गया, अब जो बचा हुआ खाद्य है वो खाद्य क्या करेगा कि खाद्य रिक्तिका से क्या करेगा या फूड वैक्यूल से क्या करेगा कि सतह की ओर फेंका जाएगा या सरफेस की ओर धकेला जाएगा और सरफेस से फिर वो सरफेस की ओर गति करेगा और फिर सरफेस से क्या होगा, वो बाहर निकल जाएगा। और इस तरीके से अमीबा को पोषण भी मिल जाएगा और वो जो बिना पचाए यूं कहें कि जो वेस्टेज है उसको बाहर की ओर भी फेंका जा सकेगा। तो बिना पचा जो अपशिष्ट है वो खाद्य रिक्तिका से कोशिका की सतह पर आएगा और फिर वो वहां से शरीर से क्या होगा, बाहर की ओर निकाल दिया जाएगा और अमीबा अपनी पूर्व स्थिति में आ जाएगा। एक्चुअली अमीबा की तरह ही पैरामीशियम भी एक कोशिकी जीव है और इसकी कोशिका का, परंतु इसकी कोशिका का एक निश्चित आकार होता है और उसमें भोजन एक निश्चित स्थान से ही ग्रहण किया जाता है, यह आप अवश्य ध्यान रखिएगा। और भोजन इस स्थान तक जो पहुंचाया जाता है वो पक्षाभ या सीलिया की गति के द्वारा पहुंचता है पैरामीशियम में, जो कोशिका को पूरी तरह से क्या करते हैं, ढके हुए रखते हैं। तो इस तरीके से हम एक कोशिकीय जीवों में पोषण को समझ सकते हैं और विशेष रूप से अमीबा में पोषण को हमने यहाँ स्टेप बाय स्टेप समझा और हमने समझा कि इसकी जो स्टेप्स हैं वो चार स्टेप्स हैं। पहली स्टेप में भोजन का उसको सेंस होता है, आभास होता है, और जैसे ही वो भोजन का आभास होता है तो वो क्या करता है कि वो अस्थायी पादप विकसित कर लेता है खाद्य पदार्थ के चारों ओर, और फिर वो क्या करता है, उसको निगल कर क्या करता है, उसको निगलता है और खाद्य पदार्थ जो है उसकी रिक्तिका के अंदर फंस जाते हैं और वहां पे फिर वो आ, जटिल खाद्य पदार्थ सरल खाद्य पदार्थों में बदलते हैं, अमीबा को पोषण मिल जाता है। और उसके बाद में क्या होता है कि पाचन और पाचन अवशोषण और बहिक्षेपण की प्रक्रिया एक साथ होती है, डाइजेशन होता है, एब्जॉर्प्शन होता है और अनडाइजेस्टेड फूड जो है वो थ्रो आउट कर दिया जाता है सरफेस पर लाकर। तो इस तरीके से आ, हमने समझा कि ये जो पूरी प्रोसेस है कि इसमें फूड को सेंस करना और फिर वो अस्थायी पादप को पुशेस आउट करना और फिर उसके बाद में आ, जो है खाद्य पदार्थ को क्या करना, फूड वैक्यूल्स के अंदर जो है खाद्य पदार्थ को ट्रैप करना, उसका डाइजेशन करना, एब्जॉर्प्शन करना और फिर अनडाइजेस्टेड फूड को बाहर निकालकर अपनी पहले वाली अवस्था में आ जाना। तो इस तरीके से अमीबा में पोषण की प्रक्रिया पूरी होती है। धन्यवाद। आज हम एक बड़ी मज़ेदार और रोमांचक यात्रा पर निकलेंगे। कौन सी यात्रा? भोजन की यात्रा। हम अपने मुख द्वारा माउथ से भोजन को अंदर लेते हैं, उसे पचाते हैं, पोषण प्राप्त करते हैं और फिर क्या करते हैं, भोजन का अनुपयोगी भाग मल के रूप में निष्कासित कर देते हैं। अब ये पूरी प्रक्रिया होती कैसे है? ये एक रोमांचक और हैरान कर देने वाली यात्रा है भोजन की। आइए इस यात्रा पर चलें। भोजन या जो फूड होता है वो एक सतत नली केनाल से गुजरता है, जिसे आहार नाल या एलिमेंट्री केनाल कहते हैं। अभी जो आहार नाल है ये पूरा हिस्सा यहां से लेकर यहां तक, इसको हम बोलते हैं एलिमेंट्री केनाल। इसको डाइजेस्टिव ट्रैक भी बोलते हैं। इस नली के जो खास भाग हैं वो हैं मुख गुहा, ये मुख गुहा, ये यहाँ बक्कल कैविटी, और ये जो है दूसरा वाला भाग इसको बोलते हैं ग्रसिका, इसोफेगस, ये वाला हिस्सा ये ग्रसिका है। उसके बाद यहाँ ये आमाशय, स्टमक, इस जगह से ये यहाँ से ये वाला हिस्सा जो अंदर का आपको दिखाई दे रहा है ये क्षुद्रांत्र है, छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन इसको कहते हैं। फिर ये वाला जो हिस्सा आपको दिखाई दे रहा है यह है बृहदांत्र, जिसको हम बड़ी आंत कहते हैं, लार्ज इंटेस्टाइन। और अंत में ये गुदाद्वार, जिसको हम कह रहे हैं एनस। तो इस तरीके से इस ये जो एलिमेंट्री कैनाल है इसके ये मुख्य भाग हैं।
तो आहार नाल जो है या एलिमेंट्री केनाल मूल रूप से मुख से लेकर गुदा तक विस्तारित एक लंबी नली है और इस नली के सारे मुख्य भाग हैं। ये सभी भाग मिलकर आहार नाल अर्थात एलिमेंट्री केनाल का निर्माण करते हैं। तो फिर पाचन तंत्र क्या है? चलिए इसको भी समझ लेते हैं कि फिर पाचन तंत्र क्या है। तो इस आहार नाल में जैसे जैसे भोजन या फूड आगे बढ़ता जाएगा, है ना, इस पूरी, इस आहार नाल के पूरे स्ट्रक्चर को देख लीजिए आप। मैंने कहा ये यहां से लेके मुख से लेकर गुदा तक, तो इसमें जैसे जैसे फूड या भोजन आगे बढ़ेगा अर्थात नीचे की ओर जाता जाएगा, भोजन के जो कंपोनेंट्स होंगे, फूड कंपोनेंट्स होंगे, भोजन के जो घटक होंगे, उनका भी पाचन क्या होगा, क्रमिक रूप से होता चला जाएगा। और इसमें कौन मदद करेगा? इसमें मदद करेगी विभिन्न प्रकार की यहां मौजूद ग्रंथियां, यहां मौजूद ग्रंथियां। तो विभिन्न प्रकार की जो ग्लैंड्स हैं वो मदद करेगी। कैसे मदद करेगी? उन ग्लैंड से जो पाचक रस या डाइजेस्टिव जूस स्रावित होंगे वो डाइजेस्टिव जूस मदद करेंगे। तो अब बच्चों आहार नाल के साथ मदद के लिए क्या मिल गई हमें? ग्रंथियां भी मिल गई। तो फिर आहार नाल और मतलब एलिमेंट्री कैनाल जिसको डाइजेस्टिव ट्रैक भी बोलते हैं, और संबद्ध ग्रंथियां मतलब उनसे एसोसिएटेड जो ग्लैंड्स होगी वो मिलकर पाचन तंत्र या डाइजेस्टिव सिस्टम बनाती हैं। तो हम समझ गए कि जो डाइजेस्टिव सिस्टम या पाचन तंत्र है उसमें आहार नाल मतलब ये सारे पार्ट्स तो हैं ही, साथ में जो हमारी जो उससे रिलेटेड जो ग्रंथियां हैं, ग्लैंड्स है, वे भी उसमें शामिल है और वो मिलकर हमारा पाचन तंत्र बनाती है। और इस पाचन तंत्र के मदद से हम भोजन का, भोजन को ग्रहण करते हैं और भोजन को ग्रहण करने के बाद उसका पाचन करते हुए उससे पोषण जो प्राप्त करते हैं पूरा इस सिस्टम के द्वारा होता है। अब इसे हमें क्रम से समझना है। तो चलिए भोजन लेकर आ जाइए। तो हम चलेंगे शरीर के अंदर भोजन की यात्रा पर और हम जानेंगे कि आहार नाल के या जो हम जिसको एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं उसके विभिन्न भागों में जो भोजन है उसका क्या होता है। चलिए सबसे पहले स्टार्ट करेंगे हम आ, आहार नाल में भोजन के आगे बढ़ने को स्टार्ट करते हैं हम सबसे पहले मुख गुहा या बक्कल कैविटी से। देखिए मुख गुहा या बक्कल कैविटी, ये देखिए यहाँ ये मुख गुहा, ये मैंने यहाँ नाम लिखा है इसका, और ये यहाँ देखिए ये मुख गुहा है।
मतलब आप भोजन को तो मुख से ही अंदर ले रहे हैं, तो मुख से अंदर ले रहे हैं और यहाँ आप ये मुख गुहा के अंदर क्या हो रहा है इसे देखना है। तो शरीर में भोजन कहाँ से अंदर जाता है? मुख के द्वारा अंदर जाता है। तो चलिए यात्रा शुरू हुई, मुख से हमने भोजन अंदर ले लिया। इस क्रिया को हम कहेंगे कि हमने भोजन का अंतर्ग्रहण कर लिया, इंजेक्शन कर लिया, ठीक है। अब हमें पता है कि भोजन अंदर लेने के बाद क्या होता है, बताइए। जब हम भोजन अंदर ले लेते हैं तो क्या होता है? हम दांतों की मदद से भोजन को क्या करते हैं? चबाते हैं। तो यहाँ दांतों की मदद से हम भोजन को चबाएंगे तो भोजन क्या होगा? छोटे छोटे टुकड़ों में क्या होगा? बदल जाएगा, है ना। भोजन को, भोजन छोटे छोटे टुकड़ों में क्या होगा? कणों में क्या होगा? बदल जाएगा। अब क्या होता है कि अब किया जाता है भोजन को गीला, ताकि उसे आगे के मार्ग में आसानी हो सके। तो भोजन को गीला कैसे किया जाता है कि जो लाला ग्रंथि होती है, जो सलाइवरी ग्लैंड्स होती है, उनसे जो निकलने वाली लार है, सलीवा, वो भोजन को क्या करती है? तो सलीवरी ग्लैंड से जो निकलने वाली सलीवा है, ये भोजन को क्या कर देती है? गीला कर देती है। अब यहां तो हमने समझ लिया कि ये एक, यहां पर हमको एक ग्लैंड या एक ग्रंथि मिल गई जिसको हमने कहा लाला ग्रंथि, है ना। और इससे जो सलाइवा है वो भोजन को क्या कर रही है? गीला कर रही है। और सलाइवरी ग्लैंड्स, इसको हम कह रहे हैं लाला ग्रंथि, और इसने भोजन को क्या कर दिया? गीला कर दिया, ताकि ये भोजन आसानी से नीचे की ओर जा सके। और फिर जीभ का क्या काम है? जीभ यहां क्या करती है? भोजन और लार को मिलाने का काम करती है और साथ में भोजन को निगलने में भी मदद करती है। और साथ में टेस्ट बड्स भी होती है जीभ में, तो वो स्वाद भी बता देती है। तो चलिए अब और आगे बढ़ते हैं, यहां भी और भी बहुत कुछ होना बाकी है। लार का जो एंजाइम है, अब यहां के बाद हम देख रहे हैं कि लार का जो एंजाइम है जिसको हम कह रहे हैं एमिलेस, है ना, लार के अंदर एक एंजाइम होता है एमिलेस, इसे लार एमिलेस कहते हैं, है ना, सलाइवरी एमिलेस। ये क्या करता है कि ये मंड मतलब स्टार्च, जो जटिल अणु होते हैं भोजन के, उनको शर्करा अर्थात जटिल जटिल अणुओं को सरल अणु, मतलब शर्करा सरल अणु है, स्टार्च जटिल अणु है, तो जटिल अणु को किसमें बदलता है? सरल अणु में तोड़ देता है या बदल देता है। और ये जटिल अणु को जब सरल अणु में तोड़ देता है तो हमारा यहां का काम लगभग लगभग पूरा हो जाता है। और ये करना भी जरूरी है। अगर भोजन का अवशोषण आहार नाल को करना है तो बायोलॉजिकल जो कैटलिस्ट है, मतलब जो जैव उत्प्रेरक या एंजाइम है, उसकी तो जरूरत पड़ेगी। तो आपका जो भोजन है, जो लार युक्त चिकना है, वो सरल छोटे छोटे अणुओं में जो टूटा हुआ है, अब वो किधर बढ़ेगा? किधर बढ़ेगा वो? वो बढ़ेगा आप फूड पाइप की ओर, ग्रसिका की ओर, इसोफेगस की ओर। तो अब हमारा नंबर आ रहा है कि यहां से जो हमें जो लार मिला हुआ जो भोजन हमारा है, ये भोजन अब क्या है, कहाँ आ रहा है? इस ग्रसिका में आ रहा है, फूड पाइप में आ रहा है, इसोफेगस में आ रहा है। तो निकला हुआ जो भोजन है वो फूड पाइप में आता है, ग्रसिका में आता है। ये ग्रसिका एक्चुअली क्या है, देखिए गले और चेस्ट से होती हुई देख रहे हैं आप, जा रही है। तो ये गले और चेस्ट से होती हुई जाती है। और एक मज़ेदार बात क्या है कि इसकी वॉल का जो मूवमेंट होता है, अर्थात संकुचन जो होता है, उससे भोजन नीचे सरकता है। इसकी वॉल के मूवमेंट से क्या होता है, भोजन नीचे सरकता है। और ये किसको किससे जोड़ती है, इसको मुंह से आमाशय तक, मतलब अब आपका ये यहां से लेकर आमाशय तक ये पूरी की पूरी ये ग्रसिका है, इसोफेगस जिसको आप कह रहे हैं फूड पाइप, ये है। तो मुंह से आमाशय, माउथ टू स्टमक तक भोजन इसी ग्रसिका अर्थात फूड पाइप के द्वारा जाएगा। और ये आपने इसमें बड़ी मज़ेदार बात क्या समझी कि इसकी वॉल के मूवमेंट से अर्थात संकुचन से भोजन क्या होता है, नीचे की ओर सरकता है। तो ये ग्रसिका का काम हो गया। अब अब ग्रसिका से कौन जुड़ा है? आमाशय जुड़ा है, स्टमक जुड़ा है, क्योंकि हमने कहा ग्रसिका का जो ऊपरी सिरा है वो तो मुंह के साथ जुड़ा है और निचला सिरा जो है वो स्टमक के साथ जुड़ा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब नंबर आया किसका? स्टमक का, आमाशय। आमाशय आप देखिए, ये ये वाला जो स्ट्रक्चर देखिए आप, ये ये यू शेप आपको दिखाई दे रहा होगा, ये वाला इतना इतना, ये आमाशय स्टमक है। एक्चुअली क्या है कि ये मोटी भित्ति वाली एक थैलीनुमा संरचना होती है, आ, ये एक चपटा यू शेप होता है और ये इस पूरी आहार नाल का सबसे चौड़ा, पूरी एलिमेंट्री कैनाल कैनाल का सबसे चौड़ा भाग है। ये एक और किससे जुड़ा है? ग्रसिका से जुड़ा। देखिए ये यहां ग्रसिका से जुड़ा है और यहां देखिए इस जगह देखिएगा, आप यहां देखिए ध्यान से, ये यहां यहां ये जुड़ा है स्मॉल इंटेस्टाइन से, मतलब छोटी आंत से, जिसको आप क्षुद्रांत्र भी बोलते हैं। तो मैं तो इसको छोटी आंत बोलूंगा, स्मॉल इंटेस्टाइन। तो ये स्मॉल इंटेस्टाइन या छोटी आंत से जुड़ा है। तो ये आमाशय जो है ऊपर की तरफ तो क्या है, ग्रसिका से जुड़ा है, और नीचे की तरफ आपका कहां किससे जुड़ा है, ये जुड़ा है छोटी आंत से। ठीक है, मतलब ये ऊपर खुल रहा है ग्रसिका में और नीचे खुल रहा है छोटी आंत में। ओके, अब आमाशय में जैसे ही भोजन आता है, स्टमक में भोजन आता है, तो जो आमाशय है ये क्या होता है, ये आपका जो है फैल जाता है। और आमाशय की जो पेशी भित्ति होती है, मस्कुलर वॉल जो होती है आमाशय की, वो भोजन को अन्य पाचक रसों, डाइजेस्टिव जूसेस के साथ मिक्स करने में मदद करती है। मतलब इसकी जो ये आ, आप कहें कि जो मस्कुलर वॉल है, पेशी भित्ति है, ये भोजन को अन्य पाचक रस जितने भी हैं, आपके डाइजेस्टिव जूसेस हैं, जो यहाँ आपके स्टमक में, वो स्टमक में मिलने में मदद करती है। अब वो क्या है ये भी देख लेते हैं। तो एक्चुअली ये जो यहाँ जो पाचन कार्य होता है वो आमाशय की भित्ति में उपस्थित जो ये जो मैंने अभी कहा कि पाचक रस, तो आमाशय की भित्ति में उपस्थित जो जठर ग्रंथियां होती है, तो जो जठर ग्रंथियां जिनको हम गैस्ट्रिक ग्लैंड्स भी होते हैं, उनके द्वारा यह काम संपन्न होता है। तो आमाशय की भित्ति में उपस्थित जठर जठर ग्रंथियों द्वारा भोजन में क्या होता है, पाचक रस मिलाए जाते हैं। अब ये पाचक रस कौन कौन से हैं आपको यहां दिखाई दे रहा होगा कि क्या क्या इसमें हम मिला रहे हैं। तो ये जो आमाशय की जो आंतरिक स्तर या यूं कहें सरफेस है या इनर लीनिंग है, उसके द्वारा आप क्या क्या मिला रहे हैं। हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल है ना, जो क्या कर रहा है, जो ये भोजन आ रहा है ऊपर से, इस भोजन के साथ में आए जीवाणुओं को क्या करता है, नष्ट करता है। साथ में एक जो एक एंजाइम और है यहाँ पर जो प्रोटीन का पाचन करता है, तो प्रोटीन पाचक एंजाइम पेप्सिन जो प्रोटीन को सरल पदार्थों में क्या करता है, विघटित करता है। और साथ में श्लेष्मा जो आमाशय की जो आंतरिक स्तर है उसको क्या करती है, अम्ल से सुरक्षा प्रदान करती है। तो ये भी आपका इस तरीके से यहाँ ये हमें दिखाई दे रहा है कि कौन कौन क्या क्या कर रहा है। मतलब हमने कहा कि जो आमाशय का जो आंतरिक स्तर है या सरफेस है, इनर लीनिंग है, उसके द्वारा हाइड्रोक्लोरिक अम्ल एच सी एल, एक प्रोटीन पाचक एंजाइम पेप्सिन और श्लेष्मा का स्त्रावण होता है, एच सी एल अम्ल। तो ये एच सी एल अम्ल क्या करता है कि ये भोजन के साथ में आए हुए जीवाणु को तो नष्ट करता है, साथ में एक काम और करता है, ये पेप्सिन एंजाइम की क्रिया में भी सहायता करता है। जो पेप्सिन क्या करता है, प्रोटीन को सरल पदार्थों में विघटित करता है, तो उसमें भी ये एच सी एल सहायता करता है। और श्लेष्मा का क्या कार्य हमने देख लिया कि आमाशय के आंतरिक स्तर को अम्ल से सुरक्षा प्रदान करती है। तो अब इस तरीके से आ, हमने कहा कि जो पेप्सिन है वो प्रोटीन को सरल पदार्थों में क्या कर रहा है, विघटित कर रहा है। ओके, अब आमाशय से भोजन किधर आएगा? आप देखिए, आमाशय से भोजन प्रवेश करेगा। अब यहां देखिए, आमाशय से प्रवेश कर रहा है छोटी आंत में, स्मॉल इंटेस्टाइन में, क्षुद्रांत्र में। तो ये यहां आने वाला है अभी। चलिए इसको भी समझ लेते हैं कि अब यहां क्या होगा इसका, छोटी आंत में क्या होगा, स्मॉल इंटेस्टाइन में भोजन का क्या होने वाला है। आमाशय में हम समझ गए। चलिए अब छोटी आंत में देखते हैं, जिसको आप क्षुद्रांत्र भी बोलते हैं, स्मॉल इंटेस्टाइन, छोटी आंत। एक्चुअली क्या होता है कि जो छोटी आंत होती है, ये देखिए, ये यहां देखिए आप, ये यहां से चल रही है, यहां से, और ये जो पूरा आपको कुंडलित स्ट्रक्चर दिखाई दे रहा है, ये वाला, ये जो कुंडलित स्ट्रक्चर है आपका, ये पतला वाला, ये पूरा है आपका स्मॉल इंटेस्टाइन या छोटी आंत, जिसको आप क्षुद्रांत्र भी बोलते हैं। मतलब क्या है कि जो छोटी आंत है या स्मॉल इंटेस्टाइन है वो साढ़े सात मीटर लंबी है। कितनी है? साढ़े सात मीटर लंबी, और अत्यधिक कुंडलित है, हाईली कॉइल्ड नली है। यह आहार नाल का सबसे लंबा भाग है, एलिमेंट्री कैनाल का सबसे लंबा भाग है, लेकिन नाम क्या दिया है? छोटी आंत, स्मॉल इंटेस्टाइन। एक्चुअल क्या है कि अत्यधिक कुंडलित होने से क्या है कि यह कॉम्पैक्ट स्पेस में ही रहती है, बहुत ज्यादा कुंडलित होने से। और इसकी लंबाई जैसे जो घास खाने वाले जो शाकाहारी हैं, जैसे हिरण हैं, उनके लिए लंबी होगी क्योंकि उनको सेल्यूलोज पचाना होगा, और जो मांसाहारी होंगे जैसे बाघ वगैरह, उनके लिए छोटी होगी। तो ये जो छोटी आंत है, ये छोटी आंत क्या करती है? कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, वसा के लिए एक उसके पूर्ण पाचन का एक स्थान है। और इस कार्य के लिए वो यकृत और अग्नाशय से स्त्रावण प्राप्त करती है। मतलब इस कार्य के लिए उसको एक तो यहाँ से यकृत से और एक यहाँ ये अग्नाशय से स्त्रावण मिलता है, और यहाँ कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा का पाचन होता है। अब देखिए कैसे होता होगा। अब कह तो दिया हमने कि इस कार्य के लिए यकृत से स्त्रावण प्राप्त हो रहा है, अग्नाशय से हो रहा है, कैसे हो रहा है? देखिए ये यकृत, ये यहाँ देखिए, ये जो यकृत वाला हिस्सा है, इसको देखिए, ये यकृत, तो ये ये लीवर या यकृत को अगर आप देख रहे हैं तो यहां पाएंगे कि ये गहरे लाल भूरे भूरे रंग की ग्रंथि है। कौन सी ग्लैंड है? रेडिश ब्राउन ग्लैंड होती है यकृत। और ये जो आपका उदर होता है, एब्डामिन होता है, उसके ऊपरी भाग में राइट साइड में होती है। तो ये ये आपका यकृत है और इसमें ये इसकी खास बात मैं आपको बताता हूं जनरल नॉलेज की दृष्टि से भी कि यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि है, सबसे बड़ी ग्लैंड है यकृत, लीवर। और ये पित्तरस, बाइल जूस का स्त्रावण करता है। यकृत एक्चुअली क्या करता है? पित्तरस का स्त्रावण करता है। और ये पित्तरस एक थैली में संग्रहित होता रहता है। देखिए ये ये यहां आप देख रहे हैं, ये देखिए, ये एक थैली में संग्रहित होता रहता है जिसे हम पित्ताशय या गाल ब्लडर बोलते हैं। तो देखिए पित्ताशय में ये थैली देखिए आप पित्ताशय की, और ये पित्त नली है, देखिए पित्त नली, ये पित्त नली और ये पित्ताशय। तो ये हम क्या कह रहे हैं कि यकृत शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि और ये पित्तरस का स्त्रावण करती है। और एक वो एक्चुअली वो पित्तरस कहां संग्रहित रहता है? एक थैली में, ये यहां देखिए, और इसको हम बोल रहे हैं पित्ताशय। और पित्तरस क्या करता है? वसा के पाचन में बहुत महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। तो ये हमारा जो यकृत से जो हमको, ये जो यकृत से हमको जो ये आ, पित्तरस प्राप्त होता है, जो यहां पित्ताशय में होता है, ये क्या करता है? वसा के पाचन में बहुत इंपॉर्टेंट अपनी भूमिका निभाता है। और साथ में ये क्या करता है कि जो आ, आपकी जो छोटी आंत है, ये जो छोटी आंत होती है, इसके अंदर जो वसा है उसको इमल्सीकृत भी करता है। तो चलिए अब अग्नाशय की बात कर लें। तो जो अग्नाशय से स्रावित कौन सा आपका जो रस है, जिसको हम कह रहे हैं अग्नाशयी रस, अग्नाशय पेनक्रियास। तो पेनक्रियास देखिए क्या होता है, पेनक्रियास कहाँ है इसको भी देख लें जरा। तो ये अग्नाशय जो है, पेनक्रियास की अगर बात करें तो हल्के पीले रंग की बड़ी ग्रंथि है। देखिए आप ये यहां, ये हल्के पीले रंग की एक बड़ी ग्रंथि है, क्रीम कलर्ड ग्लैंड है, जो आमाशय के ठीक नीचे, देखिए ये आमाशय आपका स्टमक है, इसके बिल्कुल नीचे है ये, ये अग्नाशयी रस का स्त्रावण करती है, मतलब आपका जो है पैंक्रियाटिक जूसेस का स्त्रावण करती है, अग्नाशयी रस का स्त्रावण करती है। तो इस अग्नाशयी रस में जो है प्रोटीन के पाचन के लिए ट्रिप्सिन एंजाइम होता है। इस अग्नाशयी रस में प्रोटीन के पाचन के लिए कौन सा एंजाइम होता है? ट्रिप्सिन होता है। और इमल्सीकृत वसा के पाचन के लिए लाइपेज एंजाइम होता है। तो यहां हम, हमने ये समझ लिया कि जो अग्नाशय से स्रावित अग्नाशयी रस है उसमें ये ट्रिप्सिन और लाइपेज होते हैं, और ट्रिप्सिन प्रोटीन का पाचन कर देता है और लाइपेज इमल्सीकृत वसा का पाचन कर देता है। तो आपके प्रोटीन और वसा का पाचन हो गया, ठीक है। और यकृत भी जो है, यकृत से स्रावित पित्तरस वसा के पाचन में भूमिका निभा ही रहा है। तो कुल मिलाकर आपका प्रोटीन और वसा का पाचन यहां हो गया। और साथ साथ इसी स्मॉल इंटेस्टाइन या छोटी आंत के अंदर अभी कुछ और होना भी बाकी है। मतलब जब यह आंशिक रूप से पचा हुआ जो भोजन है ये इस छोटी आंत के निचले भाग में पहुंचेगा तो जो इसकी भित्ति है, जो इसकी जो हम कहें कि इसकी जो वॉल्स है, उससे जो आंत्ररस निकलेगा, है ना, इंटेस्टिनल जूस निकलेगा, वो नीचे आते हुए भोजन के सभी घटकों का पूर्ण पाचन कर देगा। मतलब कैसे करेगा? जो इसमें जो आंत्ररस निकलेगा, है ना, जब भोजन नीचे की तरफ आया तो इसमें क्या हुआ, इसमें से आंत्ररस निकला, तो वो क्या करेगा, उसमें उपस्थित जो एंजाइम होंगे वो प्रोटीन को एमिनो अम्ल में बदल देंगे। प्रोटीन को किसमें बदलेंगे? एमिनो अम्ल में। जटिल कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदल देंगे और वसा को वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में बदल देंगे। तो अब इस तरीके से आपका क्या हुआ कि इसमें जो उपस्थित एंजाइम थे उन्होंने ये चेंजेस किए, प्रोटीन को एमिनो अम्ल में, जटिल कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में और वसा को वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में इन्होंने चेंज कर दिया। तो इस प्रकार से अब आपका जो है क्षुद्रांत के अंदर जो है आ, या यूं कहें छोटी आंत स्मॉल इंटेस्टाइन में कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और वसा इनका अपना पाचन हो गया। और हमने यहाँ ये देखा कि इस इन्होंने इसके लिए क्या किया, इस कार्य के लिए यकृत और अग्नाशय से भी मदद ली कि यकृत और अग्नाशय से भी स्त्रवण प्राप्त कर लिया, यकृत से पित्तरस लेके वसा का पाचन कर लिया, अग्नारस अग्नाशय से अग्नाशयी रस ले लिया जिसमें ट्रिप्सिन ने प्रोटीन का पाचन, ट्रिप्सिन एंजाइम ने प्रोटीन का पाचन कर दिया और लाइपेज ने इमल्सीकृत वसा का पाचन कर दिया। और नीचे नीचे आते आते ये जो क्षुद्रांत या छोटी आंत की जो भित्ति थी इसने क्या किया, इसने इसने क्या किया, आंत्ररस का स्त्रवण किया जिसने पूर्ण पाचन कर दिया। एंजाइम इसमें उपस्थित जो एंजाइम थे उन्होंने प्रोटीन को एमिनो अम्ल में, जटिल कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में और वसा को वसा अम्ल और ग्लिसरॉल में चेंज कर दिया। मतलब वसा को वसा अम्ल मतलब फैटी एसिड्स में बदल दिया और ग्लिसरॉल में बदल दिया। अब अब क्या होगा, अब जो पचा हुआ भोजन होगा वो कहाँ आएगा? अब जो पचा हुआ भोजन होगा वो अवशोषित होकर क्षुद्रांत की या छोटी आंत की भित्ति में स्थित, ये जो छोटी आंत की जो भित्ति है इसमें स्थित रुधिर वाहिकाओं में या ब्लड वेसल्स में चला जाएगा। इस प्रक्रिया को एब्जॉर्प्शन कहते हैं, अवशोषण कहते हैं। एक्चुअली क्या होता है कि जो क्षुद्रांत की जो या छोटी आंत की जो भित्ति होती है, इस छोटी आंत की जो स्मॉल इंटेस्टाइन की जो भित्ति होती है उसमें इस तरह की उंगली नुमा जो है संरचनाएं होती है, उंगली के समान उभरी हुई संरचनाएं होती है, जिन्हें दीर्घरोम या विलाई या रसांकुर भी कहते हैं। ये क्या करती है कि ये जो अवशोषण आप कर रहे हैं, एब्जॉर्प्शन भोजन का, पचे हुए भोजन का अवशोषण जो ब्लड वेसल्स में होगा, इस अवशोषण का जो सतही क्षेत्रफल है उसको बढ़ा देती है। क्योंकि जो प्रत्येक आपका जो दीर्घरोम या विलाई है उसमें सूक्ष्म रुधिर वाहिकाओं का पूरा एक ब्लड वेसल्स का पूरा एक जाल होता है।
तो चलिए, हमने समझ लिया कि दीर्घरोम या विलाई की सतह पर पचे हुए भोजन का क्या होगा, अवशोषण होगा और फिर ये रुधिर वाहिकाओं में आ, चला जाएगा। और फिर ये जो अवशोषित भोजन होगा या अवशोषित पदार्थ होगा, पदार्थ होंगे, वो रुधिर वाहिकाओं या ब्लड वेसल्स की मदद से शरीर के विभिन्न भागों तक ले जाए जाएंगे और शरीर के विभिन्न भागों तक ये ले जाए जाएंगे, जहां इनका उपयोग प्रोटीन जैसे जटिल पदार्थों को बनाने में होगा। तो प्रोटीन जरूरी है तो इनका उपयोग प्रोटीन जैसे जरूरी पदार्थों को बनाने में होगा। अब आप कहां तक पहुंच गए? अब तो आप सेल्स तक आ गए। और ये ये जो प्रक्रिया है जिसको मैं कह रहा हूं प्रोटीन जैसे जटिल पदार्थों का, और ये जो अवशोषण हुआ है, अवशोषित पदार्थ ब्लड वेसल्स की मदद से शरीर के विभिन्न भागों तक जा रहे हैं, इसको स्वांगीकरण या एसिमिलेशन भी कहते हैं इस क्रिया को। तो चलिए आप कोशिकाओं तक आ गए। तो कोशिकाओं में उपस्थित जो ग्लूकोज है उसका विघटन होगा, ऑक्सीजन की मदद से कार्बन डाइऑक्साइड और जल में होगा। तो कोशिकाओं में जो ग्लूकोज उपस्थित हुआ है उसका विघटन किसकी मदद से होगा? ऑक्सीजन की मदद से होगा। और किसमें होगा? कार्बन डाइऑक्साइड और जल में होगा, और ऊर्जा मुक्त हो जाएगी। मतलब यहाँ आकर आपकी पोषण की प्रक्रिया जो है वो आ, हो गई है अब, और भोजन का पाचन भी हो गया है। अब जो भोजन जो बिना पचा बचा है केवल वही रहेगा, और वो बिना पचा हुआ भोजन कहाँ आ जाएगा? देखिए, बिना पचा हुआ भोजन जो है वो लार्ज इंटेस्टाइन में आ जाएगा, मतलब बड़ी आंत में आ जाएगा, और बाकी तो सब सेल्स के अंदर चला गया और एनर्जी रिलीज हो गई और सब हो गया। तो चलिए अब वो बड़ी आंत में आ गया। तो बड़ी आंत या बृहदांत जिसको हम बोलते हैं, जिसका हमने कहा लार्ज इंटेस्टाइन, उसमें वो आ जाता है। अब बृहदांत या लार्ज इंटेस्टाइन क्या है? ये ये हाँ देखिए, ये ये थोड़ा सा ये देखिए इसको, ये देखिए, ये एक्चुअली क्या है कि जो बृहदांत्र होती है या लार्ज इंटेस्टाइन या बड़ी आंत होती है, ये एक्चुअली क्या है कि मजेदार बात बता रहा हूं मैं कि ये छोटी आंत से कम लंबी होती है। अभी मैंने आपको बताया था कि छोटी आंत कितनी लंबी होती है, साढ़े सात मीटर होती है। तो ये जो स्मॉल इंटेस्टाइन है साढ़े सात मीटर लंबी है, और लार्ज इंटेस्टाइन जो है वो आपकी कितनी, डेढ़ मीटर लंबी है। तो ये तो उससे क्या हो गई, कम लंबी हुई ना, उसकी लंबाई ज़्यादा है। तो छोटी आंत की लंबाई बड़ी आंत की लंबाई से क्या है, ज़्यादा है। परंतु एक खास बात आप ध्यान रखिएगा कि जो जो बड़ी आंत होती है वो छोटी आंत की अपेक्षा ज़्यादा वाइडर होती है, चौड़ी होती है। तो बड़ी आंत की चौड़ाई ज़्यादा है लेकिन वो लंबाई में क्या है, कम है। तो चलिए हमने ये बात भी जान ली। अब इसका जो मुख्य कार्य है वो क्या है बड़ी आंत का या लार्ज इंटेस्टाइन का जो मुख्य कार्य है वो जल एवं कुछ लवणों का जो है वो अवशोषण कर लेती है। एक्चुअली क्या है कि ये अवशोषण किसकी मदद से करती है? तो उस पर भी दीर्घ रोम होते हैं, विलाई होते हैं, वो ज़्यादा संख्या में होते हैं, उनके द्वारा ये अवशोषण कर लिया जाता है। तो जल एवं कुछ लवणों का अवशोषण हो जाता है। अब बचा हुआ जो अपचित पदार्थ है वो मलाशय में है ना, मलाशय में चला जाएगा, रेक्टम में चला जाएगा, जहाँ से गुदा द्वारा, एनस द्वारा इसका शरीर से बाहर निष्कासन कर दिया जाएगा, जिसको इजेक्शन भी बोलते हैं। तो इस प्रकार आ, हमने जो मनुष्य में पोषण की ये रोचक और रोमांचक यात्रा संपन्न की। धन्यवाद। आज हम ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से भिन्न जीवों में ऊर्जा प्राप्त करने के भिन्न पथ पर अध्ययन करेंगे। हम जानेंगे कि what are the different ways in which glucose is oxidized to provide energy in various organisms. हम जैसा कि जानते हैं कि जीवों को पोषण की आवश्यकता होती है, nutrition की आवश्यकता होती है, और इसके लिए वो फूड सोर्सेज या खाद्य पदार्थों की मदद लेते हैं। फिर जो कोशिकाएँ होती हैं, सेल्स होते हैं, वो इन खाद्य पदार्थों का या फूड मटेरियल का यूज करते हैं। क्यों करते हैं? अपने जैव प्रक्रम को चलाने के लिए, life processes के लिए एनर्जी चाहिए life processes के लिए, तो उस एनर्जी या उस ऊर्जा के लिए वे इसका उपयोग करते हैं। और अलग-अलग जीव इन खाद्य पदार्थों या भोज्य पदार्थों या फूड मटेरियल का अलग-अलग ढंग से यूज करते हैं। तो जो बात हमने अभी कही है वो यही है कि जो भी खाद्य पदार्थ जीव पोषण के लिए लेते हैं तो कोशिकाएँ क्या करती है? कोशिकाएँ या सेल्स विभिन्न जैव प्रक्रम के लिए ऊर्जा प्रदान करने के लिए उन खाद्य पदार्थों का उपयोग करती है। अलग-अलग जीव इस प्रक्रिया को अलग-अलग ढंग से करते हैं। परंतु एक बात हमें ध्यान रखना होगी कि सबसे पहले सभी जीवों में एक कॉमन बात होती है, वो ये है कि कोशिका द्रव्य के अंदर, मतलब साइटोप्लाज्म के अंदर ग्लूकोज, जो कि हम जानते हैं कि छह कार्बन वाला अणु है या सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल, उसका विखंडन तीन कार्बन वाले अणु पायरुवेट में होता है। मतलब एक बात आप ध्यान रखिएगा सारे जीवों के लिए, वो सब में कॉमन है कि ग्लूकोज का पायरुवेट में जो विखंडन होता है वो सब में कॉमन है। मतलब ग्लूकोज के विखंडन का एक पहला चरण अगर हम बोल दें, फर्स्ट स्टेप, तो वो सभी जीवों में एक जैसा है कि वो जो सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल है ग्लूकोज का, वो थ्री कार्बन मॉलिक्यूल्स के अंदर ब्रेकडाउन होगा और ये सभी जीवों में कॉमन है। मतलब क्या होगा कि कोशिका द्रव्य में या साइटोप्लाज्म में ये जो ग्लूकोज है, जिसको हम कह रहे हैं कि ये छह कार्बन वाला एक ग्लूकोज का अणु सिक्स कार्बन मॉलिक्यूल, उसका विखंडन या ब्रेकडाउन होगा वो साइटोप्लाज्म में और वो तीन कार्बन वाले अणु पायरुवेट में बदल जाएगा। तो इस तरह से वो पायरुवेट में कन्वर्ट होगा और ये ग्लूकोज के विखंडन की आप फर्स्ट स्टेप मान सकते हैं जो सभी जीवों में एक जैसी है। तो फिर अलग अलग जीवों के लिए अभी यहाँ कोई इस तरह से डिफरेंट पाथ नहीं बना है। लेकिन जब आप पायरुवेट से आगे बढ़ेंगे, ये जो पायरुवेट बना है उसका विखंडन या परिवर्तन आप समझिए कि अलग अलग तरीकों से होता है और वो अलग अलग तरीकों से अलग अलग जीवों में हो सकता है। तो वो उसकी स्टडी हम लेने का प्रयास करते हैं। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि जो आ, इस इसका सबसे पहला भाग हम कह सकते हैं कि ये एरोबिक या वायवीय श्वसन या ऑक्सी श्वसन होता है। इसमें पायरुवेट का जो विखंडन है वो ऑक्सीजन का उपयोग करके होता है और ये प्रक्रिया कहाँ होती है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। तो सबसे पहले हमने क्या कहा कि जो पायरुवेट है उसका विखंडन ऑक्सीजन का उपयोग करके, जिसको हम वायवीय श्वसन या ऑक्सी श्वसन कहते हैं, एरोबिक रेस्पिरेशन, और ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में कहाँ होता है? माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है और इस विखंडन में ऑक्सीजन का उपयोग किया जाता है, इसलिए इसे ऑक्सी श्वसन भी कहते हैं और ये अधिकांश जीवों के अंदर ये होता है। तो ये प्रक्रम क्या करेगा कि जो तीन कार्बन वाले पायरुवेट का जो अणु है, इस अणु को विखंडित करके तीन कार्बन डाइऑक्साइड के अणु देता है और दूसरा जो इसमें प्रोडक्ट बन के आता है वो होता है जल। तो जल और कार्बन डाइऑक्साइड इसमें बनते हैं और ऑक्सीजन की उपस्थिति में चूंकि ये प्रक्रम संपन्न होता है इसलिए इसे वायवीय या ऑक्सी श्वसन भी कहते हैं। और इसमें बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा रिलीज होती है। किसकी तुलना में? अनॉक्सी श्वसन की तुलना में, जिसको हम, हम आगे पढ़ने जा रहे हैं। तो हमने कहा कि पायरुवेट का जो हमारा जो प्रोसेस है कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में जो पायरुवेट का विखंडन होता है वो अधिकांश जीवों में ऐसी प्रक्रिया के द्वारा होता है जिसमें जल, कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा प्राप्त होती है और ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर संपन्न होता है। तो हम कहते हैं कि ऑक्सी श्वसन जो है वो कोशिका द्रव्य में भी होता है और उसके बाद माइटोकॉन्ड्रिया में भी होता है, मतलब प्रोसेस के द्वारा होता है, वन बाय वन, पहले कोशिका द्रव्य में फिर माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर। कोशिका द्रव्य में ग्लूकोज पायरुवेट में बदलता है और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर जो पायरुवेट है वो जल और कार्बन डाइऑक्साइड में विखंडित होता है। तो इस तरह से ये एक प्रोसेस है जिसको हम कहते हैं ऑक्सी श्वसन या वायवीय श्वसन। ठीक है, अब उसके बाद आता है नंबर दो पर आप देखिएगा, ये है अवायवीय या अनॉक्सी एनारोबिक रेस्पिरेशन। ये क्रिया एक्चुअली क्या होती है कि ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होती है। इसमें भी पायरुवेट का विखंडन होगा, इसमें पायरुवेट का विखंडन होता है और इसमें एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में ये कन्वर्ट हो जाता है, विखंडित हो जाता है। और इस तरह से पाइरुवेट एथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में बदलता है। ये प्रक्रम एक्चुअली क्या होता है कि ये किण्वन के समय यीस्ट के अंदर होता है, मतलब जब फर्मेंटेशन की फर्मेंटेशन जब होता है, है ना, तब ये यीस्ट के अंदर होता है। तो ये जो अवायवीय श्वसन है ये कैसे होता है? ये ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। तो हम कह रहे हैं कि ग्लूकोज के ऑक्सीजन के भिन्न भिन्न जीवों में ऊर्जा प्राप्त करने के भिन्न भिन्न पथ है। तो देखिए, आपने एक समझा कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ये वायवीय श्वसन है और इसमें जल और कार्बन डाइऑक्साइड बनते हैं और आ, मतलब कहें कि पाइरुवेट टूटता है। और यहां आप देखिए कि ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में भी पाइरुवेट टूटता है, पर यह इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में टूटता है या कन्वर्ट होता है। और एक खास बात यह है कि जो अवायवीय श्वसन होता है वो यीस्ट और परजीवियों, खासकर फीताकृमि जैसे गोलकृमि, इनमें भी होता है। और हमने कहा था कि जो वायवीय श्वसन है वो अधिकांश जीवों के अंदर होता है। फिर अभी तो हमने बात की थी कि जो ये जो पाइरुवेट का विखंडन है ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। जब उपस्थिति में होता है तो वायवीय है, अनुपस्थिति में होता है तो हम कहते हैं अवायवीय है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि लेक ऑफ ऑक्सीजन भी हो जाता है, मतलब ऑक्सीजन की क्या होती है, कमी भी हो जाती है। तो फिर ऑक्सीजन की जब कमी हो जाती है, ऐसा कब होता है? कभी-कभार ज़्यादा एक्सरसाइज के वक्त हमारी जो पेशी कोशिकाएं हैं उनमें ऑक्सीजन का अभाव हो जाता है। तो ऑक्सीजन का अभाव या लेक ऑफ ऑक्सीजन के ऑक्सीजन जब होता है तो तब हमारी पेशियों में जो पाइरुवेट है वो लैक्टिक अम्ल में बदल जाता है। एक्चुअली लैक्टिक अम्ल क्या है, तीन कार्बन अणु वाला एक यौगिक है जिसमें ये कन्वर्ट हो जाता है। तो पाइरुवेट जब लैक्टिक अम्ल में कन्वर्ट होता है तो मांसपेशियों में ये लैक्टिक अम्ल बनता है, तो इससे क्या होता है, क्रैम्प होने लगते हैं। तो इस तरह से ऑक्सीजन की जब कमी होती है तो फिर ये लैक्टिक एसिड का निर्माण होकर जो क्रैम्प होने लगते हैं, एक्चुअली एथलीट और जो खेलकूद में ज़्यादा रश करते हैं उनके साथ ये समस्या आपने अक्सर देखी होगी। तो इस प्रकार से ग्लूकोज के जो ऑक्सीकरण के अलग-अलग पाथ हैं जिसमें ग्लूकोज ब्रेकडाउन होता है पाइरुवेट में, ये कॉमन है, ये साइटोप्लाज्म में होता है और ये सभी जीवों में कॉमन है। लेकिन जब पाइरुवेट का विखंडन होता है तो वो कभी ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, कभी ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है और कभी लेक ऑफ ऑक्सीजन में होता है। तो ये इसके आधार पर हम जो जीव हैं वो अलग-अलग पाथ से एनर्जी को प्राप्त करते हैं। धन्यवाद। आज हम वायवीय अर्थात ऑक्सी और अवायवीय अर्थात अनाक्सी श्वसन में अंतर समझेंगे। हमें पता है कि ग्लूकोज के ऑक्सीकरण से या विखंडन से भिन्न भिन्न जीव ऊर्जा प्राप्त करते हैं, लेकिन उनके ऊर्जा प्राप्त करने के जो पथ होते हैं वो भिन्न भिन्न होते हैं। यही कारण है कि उनके जो ऊर्जा प्राप्त करने के तरीके होते हैं उनको हम अलग-अलग नामों से पुकारते हैं। परंतु सभी जीवों में जो एक कॉमन बात होती है वो सबसे पहले ये होती है कि वो क्या करते हैं कि कोशिका द्रव्य के अंदर, सभी जीवों में ऐसा होता है कि कोशिका द्रव्य के अंदर ग्लूकोज जो कि एक छह कार्बन वाला अणु है उसका विखंडन होता है और विखंडन होकर पायरुवेट बनता है जो तीन कार्बन वाला अणु है। तो सारे जीवों में ये होता है, मतलब ये एक कॉमन बात है, इसमें कोई अलग बात नहीं है। लेकिन अलग बात शुरू होती है अब यहां से, पायरुवेट के बनने के बाद। मतलब ये वाला जो चरण है इसको अगर हम पहला चरण बोले तो ये सभी जीवों में एक जैसा है। अब पायरुवेट बनने के बाद में अगर मान लीजिए कि पायरुवेट का जो विखंडन है, है ना, अगर पायरुवेट का विखंडन ऑक्सीजन का उपयोग करके होता है, ये माइटोकॉन्ड्रिया में होता है, तो अगर पायरुवेट का विखंडन ऑक्सीजन की उपस्थिति में, मतलब ऑक्सीजन का उपयोग करके माइटोकॉन्ड्रिया में हो और उसके फलस्वरूप जल, कार्बन डाइऑक्साइड और ऊर्जा मिले, तो हम कहेंगे कि ये वायवीय श्वसन है, अर्थात ये ऑक्सी श्वसन है। क्या कहा हमने कि जो वायवीय श्वसन है इसमें पायरुवेट का जो विखंडन होता है, पायरुवेट का विखंडन जो होता है वो ऑक्सीजन का उपयोग करके होता है, मतलब ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। और ये कहां होता है? ये माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है, माइटोकॉन्ड्रिया में होता है और ये अधिकांश जीवों में होता है। तो इसमें क्या बनता है? कार्बन डाइऑक्साइड बनता है, इसमें जल बनता है। और चूंकि ये प्रक्रम ऑक्सीजन की उपस्थिति में हुआ है इसलिए इसको हम वायवीय या ऑक्सी श्वसन कहते हैं। वायवीय मतलब वायु की उपस्थिति में, वायु में क्या हो, ऑक्सीजन है तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में, और इसमें बहुत अधिक मात्रा में ऊर्जा भी रिलीज होती है। अगर दूसरी तरफ अगर हम देखें जिसको हम अवायवीय या अनाक्सी श्वसन कहते हैं, तो यह ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है और इसमें जो ये पायरुवेट है ये इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड में बदल जाता है। यह प्रक्रम किण्वन के समय यीस्ट में होता है। और ये जो अवायवीय श्वसन होता है ये परजीवी, आप ये मानिए परजीवी जैसे फीताकृमि है, गोलकृमि है, इनमें भी होता है। तो ये बेसिकली जो वायवीय या ऑक्सी श्वसन और जो अवायवीय या अनाक्सी श्वसन है, इसके अंतर को अगर आप इस पात पर देखें तो हम पाएंगे कि जो वायवीय श्वसन है, ऑक्सी श्वसन है, वो ऑक्सीजन की उपस्थिति में हुआ है। अवायवीय श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में हुआ है। साथ ही हमने यहां समझा कि इसमें अधिक ऊर्जा हमें प्राप्त हुई, इसमें तुलनात्मक रूप से कम ऊर्जा प्राप्त हुई। इसमें जो अंतिम उत्पाद है वो जल और कार्बन डाइऑक्साइड है, इसमें अवायवीय में वो इथेनॉल और कार्बन डाइऑक्साइड है, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड तो खैर आपको दोनों जगह मिल ही रहा है। तो आइए इस आधार पर हम जरा अंतरों को एक टेबल के रूप में ले लें। वायवीय या ऑक्सी श्वसन में हमने देखा था कि यह श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। आप नाम से भी इसको याद रख सकते हैं, ऑक्सी श्वसन, वायवीय श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में, अनॉक्सी अवायवीय ऑक्सीजन की अनुपस्थिति। तो यह श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है, यह श्वसन ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है। फिर इसमें भोज्य पदार्थों जिसको हम कह रहे हैं ग्लूकोज, उसका पूर्ण विखंडन या ऑक्सीकरण होता है। तो ग्लूकोज का पूर्ण विखंडन होता है और इसमें ग्लूकोज का अपूर्ण विखंडन होता है। तो बहुत अच्छा है, ऑक्सीजन की उपस्थिति में हो रहा है, ग्लूकोज का पूर्ण विखंडन है। और तीसरा यह है कि इसमें अंतिम उत्पाद हमने देखे थे कार्बन डाइऑक्साइड और जल होते हैं, और इसमें हमने देखा था क्या था, कार्बन डाइऑक्साइड के साथ क्या था, इथेनॉल था। तो इसमें अंतिम उत्पाद कार्बन डाइऑक्साइड और इथेनॉल होता है। फिर हमने कहा था कि इसमें अधिक मात्रा में हमको ऊर्जा मिलती है या इसके फलस्वरूप अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है। इवन एक ग्लूकोज के अणु से 38 एटीपी अणु एनर्जी के प्राप्त होते हैं, और जबकि इसमें तुलनात्मक रूप से थोड़ी कम मात्रा में ऊर्जा मिलती है, मतलब ग्लूकोज के एक अणु से 2 एटीपी अणु प्राप्त होते हैं। तो एक ग्लूकोज अणु से 38 एटीपी अणु और एक ग्लूकोज अणु से 2 एटीपी अणु। और हमने देखा कि ये जो श्वसन है जिसको हम ऑक्सी श्वसन कह रहे हैं, ये कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न हो रहा है। पहले कोशिका द्रव्य में, फिर माइटोकॉन्ड्रिया में। और इसमें हमने देखा था कि ये केवल कोशिका द्रव्य में ही, में ही था, ये माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं था। तो ये केवल कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है, ये कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में श्वसन हो, होता है, संपन्न होता है। और ये अधिकांश जीवों में ये होता है वायवीय श्वसन जिसको हम कह रहे हैं ऑक्सी श्वसन। और ये जो अवायवीय श्वसन है ये आपका यीस्ट में आपने कहा, और उसके बाद परजीवी जैसे फीताकृमि, गोलकृमि आदि में होता है। तो इस तरह से वायवीय श्वसन और अवायवीय श्वसन में जो मेनली डिफरेंस है, तो आप वायवीय श्वसन के जो बिंदु हैं उन्हें तैयार कीजिएगा कि वायवीय या ऑक्सी श्वसन, दोनों नाम याद रखिएगा, ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। भोज्य पदार्थों, भोज्य पदार्थ कौन है, ग्लूकोज है, उसका पूर्ण विखंडन होगा, ठीक है, पूर्ण ऑक्सीकरण, ऑक्सीजन की उपस्थिति में पूर्ण ऑक्सीकरण, अंतिम उत्पाद में कार्बन डाइऑक्साइड और जल कर दीजिएगा, ग्लूकोज के एक अणु से 38 एटीपी अणु, और दोनों में संपन्न, कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया में। अब तुलना यहां से कर लीजिएगा बाद में आप, ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में, अनुपस्थिति में, भोज्य पदार्थों का पूर्ण विखंडन, अपूर्ण विखंडन, अंतिम उत्पाद CO2 जल, इसमें CO2 ethanol, ग्लूकोज के एक अणु से अड़तीस एटीपी अणु, ग्लूकोज के एक अणु से दो एटीपी अणु। ये श्वसन कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया दोनों में है, श्वसन केवल कोशिका द्रव्य में होता है। तो इस तरह से हम वायवीय और अवायवीय श्वसन में अंतर कर पाएंगे। और जो हमने अभी बात की है कि जो ग्लूकोज का विखंडन है उसकी पूरी प्रोसेस को हम अगले वीडियो में समझेंगे। धन्यवाद। वायवीय ऑक्सी श्वसन और अवायवीय अनॉक्सी श्वसन में अंतर एक ट्रिक से देखिए, ट्रिक। अब देखिए इस अंतर को हम एक ट्रिक से समझेंगे। क्या है ये ट्रिक, देखिएगा आप। आप किसी से कह रहे हैं आ भोपू कोमा में अंतिम उत्पाद काढ़ा जल से अधिक ऊर्जा ले। मतलब आप उससे कह रहे हैं कि उसको भोपू नाम से संबोधित कर रहे हैं, आ भोपू वो कोमा में है तो कोमा में उसको अंतिम उत्पाद लेना है काढ़ा और जल, जिससे उसको अधिक ऊर्जा मिलेगी। तो आ भोपू कोमा में अंतिम उत्पाद काढ़ा जल से अधिक ऊर्जा ले। अब देखिए इससे क्या होगा, वाईवी वाली साइड के सारे पॉइंट रेडी हो जाएंगे। पहला पॉइंट आ, यह ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। वैसे भी वायवीय या ऑक्सी श्वसन ऑक्सीजन की उपस्थिति में ही होता है, तो यहां से आ से बन जाएगा ऑक्सीजन, तो ये ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है। अब भोपू के लिए देखिएगा, इसमें भोज्य पदार्थों अर्थात ग्लूकोज का पूर्ण विखंडन होता है। देखिए भोपू, भोज्य पदार्थों का पूर्ण विखंडन, इसमें भोज्य पदार्थों अर्थात ग्लूकोज का पूर्ण विखंडन होता है। देखिए भोपू, भोज्य पदार्थों का पूर्ण विखंडन भोपू, तो आ से हो गया ऑक्सीजन और भोपू से हो गया भोज्य पदार्थों का पूर्ण विखंडन। अब कोमा, को से बनेगा कोशिका द्रव्य और मां से है माइटोकॉन्ड्रिया, तो यह कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। देखिए कोमा, तो यह कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होता है। और अंतिम उत्पाद काडा, देखिए डा डा इसको डा समझिएगा तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल हो जाएगा अंतिम उत्पाद। तो देखिए अंतिम उत्पाद कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल होता है, तो इसमें अंतिम उत्पाद कार्बन डाइऑक्साइड और जल हो जाएगा। और अधिक ऊर्जा, मतलब इसमें अधिक मात्रा में, अत्यधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है, मतलब एक ग्लूकोज का अणु लगभग अड़तीस एटीपी, एक ग्लूकोज अणु से अड़तीस एटीपी हमें एनर्जी प्राप्त होती है। तो देखिए फिर से ट्रिक को देख लीजिएगा, आ से ऑक्सीजन, तो ऑक्सीजन की उपस्थिति में होता है भोपू, भोज्य पदार्थों का पूर्ण विखंडन, और कोमा से कोशिका द्रव्य और माइटोकॉन्ड्रिया में संपन्न होती है, है ना। आ भोपू कोमा अंतिम उत्पाद काढ़ा और जल, तो अंतिम उत्पाद काढ़ा से कार्बन डाइऑक्साइड और जल, और लास्ट में अधिक ऊर्जा, तो अधिक मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है एक ग्लूकोज अणु से अड़तीस एटीपी। अब जैसा आपने यहाँ लिखा उसका विपरीत इधर लिखते जाइए, तो यह ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में होता है अनाक्सी श्वसन, इसमें भोज्य पदार्थों या ग्लूकोज का अपूर्ण विखंडन होता है, अपूर्ण कर दीजिएगा। ये केवल कोशिका द्रव्य में संपन्न होता है अवायवीय श्वसन, है ना, माइटोकॉन्ड्रिया में नहीं होता। और इसमें इसमें जो अंतिम उत्पाद है वो कार्बन डाइऑक्साइड के साथ में जल नहीं होता बल्कि इथेनॉल होता है, और अधिक मात्रा में इसमें ऊर्जा नहीं होती बल्कि कम मात्रा में ऊर्जा उत्पन्न होती है अपेक्षाकृत, और एक ग्लूकोज अणु से अड़तीस की बजाय दो एटीपी अणु ऊर्जा उत्पन्न होती है। तो इस तरीके से हम ट्रिक के द्वारा इसको कर सकते हैं। धन्यवाद।
आप अगर इस बात को लेकर परेशान हैं कि आपको हृदय में रुधिर का या blood का आना जाना समझ में नहीं आता और परिसंचरण तंत्र तो बिल्कुल ही समझ में नहीं आता, तो ये बिल्कुल हम आज स्पष्ट कर देंगे, क्लियर कर लेंगे। अब देखिए, एक्चुअली हृदय है क्या? हमारा हृदय एक पेशी अंग है और ये अगर हम मुट्ठी बंद कर ले तो हमारी मुट्ठी के आकार का होता है। काम क्या करता है ये? ये जो रुधिर हमारा है, blood है, वो एक्चुअली blood क्या काम करता है? blood एक तरल संयोजी ऊतक है और क्या काम करता है वो? blood जो है वो गैसों को, शरीर के पचे हुए भोजन, हार्मोन और उत्सर्जी पदार्थों को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक पहुंचाता है, कोशिकाओं तक पहुंचाता है। अब इसको पहुंचाने के लिए क्या करना पड़ेगा? इतना बड़ा शरीर है तो जब आप रुधिर को पहुंचाना चाहेंगे, फिर रुधिर के साथ ही तो वो पदार्थ जाएंगे, तो जब रुधिर को पहुंचाना होगा तो आपको उसको पंप करना पड़ेगा, है ना? तो अब पंप करना पड़ेगा, तो ये जो पंप है ये है हमारा हृदय। मतलब जो रुधिर का या blood का जो पंपिंग करता है वो है हमारा हार्ट, हृदय। और हृदय कहाँ होता है? हमारी वक्ष गुहा में होता है, जिसका निचला सिरा थोड़ा सा है बाईं तरफ झुका होता है। अब क्या होता है कि जो हमारा हृदय होता है वो चार कक्षों में बटा हुआ होता है। दो कक्ष जो ऊपर होते हैं उन्हें अलिंद बोलते हैं और दो जो नीचे कक्ष होते हैं उन्हें निलय बोलते हैं। अगर बाईं साइड है तो बायां अलिंद बायां निलय बोलेंगे और दाईं साइड है तो दायां अलिंद दायां निलय बोलेंगे। और ये जो कक्ष है इनके बीच में ये देखिए, ये वाली जो आपको दिखाई दे रही ये जो लाइन है ये विभाजिका है। ये क्या हो रहा है कि इस वाले हिस्से को इस वाले हिस्से से अलग करती है, क्योंकि इस वाले हिस्से में शुद्ध रुधिर रहता है, मतलब ऑक्सीजन समृद्ध शुद्ध रुधिर है, और इस वाले हिस्से में कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध अशुद्ध रुधिर है। तो इसको मिलने से रोकने के लिए यहां एक विभाजिका है। क्लियर हुआ? अब हम स्टेप बाय स्टेप हृदय की कार्यविधि को समझेंगे। देखिए, सबसे पहले कॉन्सेप्ट हमें देखना चाहिए कि लेफ्ट क्या है और राइट क्या है। तो ये हमारा बायां या लेफ्ट है, यहां देख लीजिए बायां लेफ्ट है, मतलब ये वाला साइड लेफ्ट है, ये वाला लेफ्ट है, ठीक है। ये बायां हो गया, ये आपका हो गया बायां, है ना, और ये वाला साइड राइट है, मतलब दायां, इधर वाला दायां, ओके। तो ये सारा बायां, ये सारा दायां, left right, left right, okay. ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ, क्योंकि ये ये पहले तय कर लेना आवश्यक है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। तो जो सबसे महत्वपूर्ण बात अब मैं बताने वाला हूं हृदय की कार्यविधि तो कहां से शुरू करें? तो चलिए लंग्स से ही स्टार्ट कर देते हैं। देखिए आप यहां देखिएगा, तो मैं फुसफुस से स्टार्ट करता हूं। तो फुफ्फुस से फुफ्फुस से मैं स्टार्ट करूंगा, लंग्स से मैं शुरू करूंगा, ठीक है। अच्छा, बढ़िया ओटू प्रचुर शुद्ध रुधिर लेकर ही स्टार्ट करें। तो जो हमारा फुफ्फुस या लंग्स है उससे हमें जो ऑक्सीजन से प्रचुर शुद्ध रुधिर मिलता है। तो ये ऑक्सीजन से जो प्रचुर शुद्ध रुधिर है इससे हम शुरुआत करते हैं, ठीक है। तो कहां से स्टार्ट कर रहे हैं हम? यहां से स्टार्ट कर रहे हैं, ठीक है। ये जो शुद्ध रुधिर होता है ये फुफ्फुस या लंग्स से फुफ्फुसीय शिरा के माध्यम से, फुफ्फुसीय शिरा के माध्यम से देखिएगा आप, ये जो ऑक्सीजन प्रचुर रुधिर है जिसको आप शुद्ध रुधिर बोल रहे हैं, ये फुफ्फुसी शिरा के माध्यम से कहां आ गया? देखिए आप, हृदय में किस जगह आ गया? हृदय के बाईं ओर स्थित ये ऊपरी कोष्ठ में आया है। और इस ऊपरी कोष्ठ या कक्षक का हमने नाम दिया था अलिंद, तो ये बाएं अलिंद में आ जाता है। देखिए आप, ये आया यहां बाएं अलिंद में। तो देखिए हमारी स्टेप वन हुई कि ऑक्सीजन प्रचुर रुधिर या शुद्ध रुधिर फुफ्फुस या लंग्स से फुफ्फुसी शिरा द्वारा बाएं अलिंद में आ जाता है। तो ये बाएं अलिंद में आ गया। मतलब हमारी स्टेप वन और स्टेप टू जिसको हम कह रहे हैं वो कंप्लीट हुई। देखिए स्टेप वन क्या है और स्टेप टू क्यों कह रहा हूं मैं इसको। स्टेप वन और टू में इसलिए कह रहा हूं कि ये फुफ्फुसी शिरा से आ रहा है, तो आपने यहां समझ लिया कि ये फुफ्फुस से आ रहा है, फुफ्फुसी शिरा से आ रहा है और बाएं अलिंद में आ रहा है। तो ये दो स्टेप हो गई। देखिए यहां पे, अब यहां देख लीजिए, ये देखिए, अब यहां देखिएगा, इस जगह देखिए, ये फुफ्फुसी शिरा से आएगा और कहां से आ रहा होगा? ये लंग से या फुफ्फुस से आ रहा होगा। तो फुफ्फुसी शिरा के माध्यम से आएगा, तो ये आपकी एक नंबर हो गया ये, और कहां आ रहा है? ये यहां आ रहा है। ये क्या है आपका? बायां अलिंद है, तो ये आपका दो नंबर हो गया। आपको स्टेप पूरी समझ में आ गई कि ऑक्सीजन प्रचुर रुधिर जो है या शुद्ध रुधिर जो है वो फुफ्फुस या लंग्स से चलेगा और फुफ्फुसी शिरा के माध्यम से बाएं अलिंद में आ जाएगा। देखिए आप यहां से ये लंग्स से चला, फुफ्फुस से चला ये, और यहां से ये जो है क्या हुआ, ये फुफ्फुसी शिरा के माध्यम से ये यहां आ गया। ये आपका हृदय है, देखिए आप ये यहां हृदय, ये वाला, ये पूरा यहां बना रखा है। तो ये देखिए यहां आ गया है, कहां आ गया है? बाएं अलिंद में आ गया, ठीक है। ये ऊपरी कोष्ठ को अलिंद बोलते हैं, तो बाएं अलिंद में आ गया। क्लियर हुआ? अब क्या होगा कि इस रुधिर को जब एकत्र करेंगे, इस रुधिर को जब एकत्र करता है ये बाएं अलिंद, तो ये क्या करता है? एकत्र सम, करते समय शिथिल रहता है, ठीक है, रिलैक्स रहता है। अब बाएं अलिंद के नीचे कौन है? बाएं अलिंद के नीचे है बायां निलय, ठीक है। तो जब ये बायां निलय फैलेगा तो बायां अलिंद संकुचित होगा। ओके, तो जब ये फैलेगा ये संकुचित होगा, तो जिससे क्या होगा, अब इसका फैलना और इसका संकुचित होना, तो ये जो रुधिर है ये रुधिर कहां आ जाएगा, बाएं निलय में आ जाएगा या नीचे आ जाएगा। तो हमारी अगली स्टेप क्या हुई कि हमारा जो अगली स्टेप हुई वो ये हुई कि जो बायां अलिंद था उससे शुद्ध रुधिर जो था वो बाएं निलय में आ गया, मतलब बाएं अलिंद से कहां आ गया, बाएं निलय में आ गया। ये हमारी स्टेप थ्री हो गई। ठीक है, ये देखिए आप, बाएं अलिंद से बाएं निलय में आ गया। यहां भी ले लीजिए स्टेप थ्री, तो ये बाएं अलिंद से कहां आ गया, बाएं निलय में आ गया। ये दो से आपका हो गया तीन। आगे बढ़े, अब ये बायां निलय क्या होगा, ये जो बायां निलय है, ये जो बायां निलय यहां आपको दिखाई दे रहा है, ये बायां निलय संकुचित होगा। ये बायां निलय क्या होगा, संकुचित होगा। तब जो इसमें शुद्ध रुधिर है, क्योंकि अभी बाएं साइड मतलब शुद्ध, तो ये जो शुद्ध रुधिर है, क्योंकि ये कहां से आया है, रुधिर कहां से आया, फुफ्फुस से आया, लंग्स से आया, तो ये तो शुद्ध है ना, तो बाईं साइड शुद्ध ही चलेगा, ध्यान रखिएगा। तो ये जो बाएं निलय के अंदर ये जो शुद्ध रुधिर है, तो ये क्या होगा कि इस बाएं निलय के संकुचित होने से ये जो शुद्ध रुधिर है, जो O2 से बड़ा रिच्ड है, समृद्ध है, ये शुद्ध रुधिर महाधमनी के माध्यम से, देखिए ये इस तरीके से महाधमनी के माध्यम से शरीर में पंपित हो जाता है। ये यहां महाधमनी के माध्यम से, ये यहां से देखिए, ये महाधमनी के माध्यम से शरीर में पंपित हो जाता है। यहां बताता हूं मैं, देखिए आप, ये देखिए, ये बायां निलय, ये बायां निलय क्या हुआ, संकुचित हुआ। अब देखिए इसके संकुचित होने से क्या हुआ कि ये जो शुद्ध रुधिर है इसके अंदर, जिसको हमने कहा O2 से समृद्ध रिच्ड शुद्ध है ना, जो रुधिर है, ये रुधिर देखिए यहां इस तरीके से देखिए, ये आया ऊपर, ये यहां महाधमनी के माध्यम से ये शरीर को जोड़, शरीर को महाधमनी जा रही, महाधमनी के माध्यम से ये शुद्ध रुधिर कहाँ आ गया है, ये शरीर में आ गया है। ये शरीर, ये फुफ्फुस के अलावा शरीर के अंगों में जो केशिकाएं हैं ये है, तो ये आपका शरीर हो गया। ठीक है, ये शरीर का हिस्सा है, समझ लीजिएगा आप, जैसे शरीर का हिस्सा समझ लीजिए, ये यहां से गया है शरीर को, यहां से, तो ये शरीर के हिस्से में आ गया। तो ये हमारा हो गया चौथी स्टेप। क्या हुई चौथी स्टेप कि बाएं निलय के संकुचन से शुद्ध रुधिर शरीर की, शरीर की ओर पंपित हो जाता है महाधमनी के माध्यम से। तो ये बाएं निलय से शुद्ध रुधिर पंपित हुआ और ये, ये शरीर को महाधमनी के माध्यम से मिल गया है यहाँ शरीर को। तो ये हमारी हो गई स्टेप फोर। क्लियर हो गई आपको स्टेप फोर। तो ये हुई हमारी स्टेप फोर, जिसमें हमने कहा कि महाधमनी के माध्यम से ये जो शुद्ध रुधिर था ये बाएं निलय से महाधमनी के माध्यम से शुद्ध रुधिर चला गया शरीर के अंदर, शरीर के अंगों में। ओके, तो चलिए शरीर को पहुंच गया, ये महाधमनी के माध्यम से शरीर को पहुंच गया। तो ये आपने कहा ये स्टेप नंबर हो गई आपकी फोर, ये चौथी हो गई। देखिए आप ऊपर की तरफ देखिए, यहाँ है महाधमनी, ये चौथी हो गई, ठीक है, ये शरीर को महाधमनी, मतलब चार स्टेप हमारी हो गई। दोनों चित्रों में एक साथ बता रहा हूं मैं, आप देखिएगा। तो चार स्टेप तक हम पहुंच गए। अब हमारी होगी स्टेप नंबर पांच, क्योंकि अब शरीर को तो ये शरीर के अंगों, ऊतकों, कोशिकाओं तक पहुंच गया है ना। ये शुद्ध रुधिर, शुद्ध रुधिर जो था है ना, जिसमें ऑक्सीजन रिच्ड था, ये ये कहां पहुंच गया? ये पहुंच गया शरीर के अंगों, ऊतकों और कोशिकाओं तक। अब वहां से इसकी क्या होना है? वापसी होना है। ये देखिए शरीर में तो पहुंच गया है, अब शरीर से क्या होना है? इसकी वापसी होना है। और ये हो गया है अब विऑक्सीजनित, मतलब ये हो गया अशुद्ध, क्योंकि इसमें अब क्या है, इसमें इसमें CO2 प्रचुर हो गई है, तो ये CO2 प्रचुर रुधिर है, मतलब ये विऑक्सीजनित है, है ना। ऑक्सीजन की यहां ऑक्सीजन को इसमें ये ऑक्सीजन हटता गया और ये CO2 प्रचुर रुधिर हो गया, तो अब क्या हो गया, विऑक्सीजनित है। अब ये जो अशुद्ध रुधिर है, ये अशुद्ध रुधिर अब आएगा, ये अशुद्ध रुधिर देखिए, अशुद्ध रुधिर अब चलना स्टार्ट हो रहा है। तो ये अशुद्ध रुधिर क्या हो रहा है देखिएगा आप, स्टेप फाइव में क्या होगा, ये जो अशुद्ध रुधिर है ये महाशिरा के माध्यम से, देखिए ये अब अब ये महाशिरा है, ठीक है, तो ये महाशिरा के माध्यम से, ये महाशिरा के माध्यम से जो अशुद्ध रुधिर है ये कहां जा रहा है, ये शरीर से, ये शरीर से कर लीजिएगा इसको, शरीर की बजाय को बजाय, ये शरीर से महाशिरा के माध्यम से ये अशुद्ध रुधिर हृदय के दाएं अलिंद में आ जाता है। देखिए क्या हुआ, हम आ गए अब राइट साइड में, ठीक है, कहां गए हम, राइट साइड में। राइट साइड मतलब अशुद्ध, ठीक है, तो ये कार्बन डाइऑक्साइड प्रचुर रुधिर है, अशुद्ध है, ठीक है। अब ये दाईं तरफ देखिए, ये रुधिर जो है ये महाशिरा के माध्यम से, ये शरीर से कर लीजिएगा इसको, है ना, शरीर से महाशिरा के माध्यम से, है ना। अब महाशिरा के माध्यम से मैं एक बात समझ लीजिएगा, इसको मैं भी स्पष्ट करता हूं। यह महाशिरा के माध्यम से, पहले इस चित्र में यहां देख लीजिए, यह महाशिरा के माध्यम से दाएं आलिंद में आ गया, ठीक है, ठीक है। अब दाएं आलिंद में आ गया, और दाएं आलिंद में कैसे आया ये? ये दाएं आलिंद में आया उसके फैलने से। अब देखिए क्या हुआ इसमें, हुआ क्या कि ये अब यहां से समझाता हूं मैं, देखिए आप, कि अब आपका ये महाधमनी से आपको पता है कि ये शुद्ध रुधिर शरीर की ओर पंपित हो गया था। अब क्या हुआ कि अब शरीर में ये पहुंच गया, शरीर में कहां पहुंचा ये? कोशिकाओं में पहुंच गया, ऊतकों में पहुंच गया, शरीर के विभिन्न अंगों में पहुंच गया, ठीक है। अब वहां से ये क्या हुआ, विऑक्सीजनित हो गया। तो ये हुआ कुल मिला के सीओ टू रिच्ड हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध हो गया, मतलब अशुद्ध हो गया। अब ये अशुद्ध रक्त, अशुद्ध जो रुधिर है, रुधिर है, ये वापस किधर आना है इसको? इसको आना है हृदय की ओर। तो ये हृदय की ओर जब आएगा तो देखिए मैं यहां से बताता हूं आपको कि ये महाशिरा के माध्यम से आएगा और महाशिरा के माध्यम से ये आएगा कहां पर? इस दाएं अलिंद में, और वो यहां से भी आएगा और यहां से भी आएगा। तो शरीर के ऊपरी भाग से महाशिरा और शरीर के निचले भाग से महाशिरा, तो ये महाशिरा के माध्यम से ही आएगा, ठीक है ना। तो ये अब आपका ये ये हो गया ना, ये ऊर्ध्व महाशिरा और ये आपकी हो गई निम्न महाशिरा। ये दोनों आलिंद, ये दोनों ही आलिंद में जो है छिद्रों द्वारा खुलती है। तो ये आपकी ये यहां से ये दोनों आ गए, ठीक है। और ये आपका कौन सा रुधिर है? ये अशुद्ध है। तो ये अशुद्ध की एंट्री यहां से हुई, तो ये हमारा पांच नंबर है, ठीक है ना। ये अशुद्ध रुधिर किसके माध्यम से आया है? महाशिरा के माध्यम से आया है। तो मैं यहां बताता हूं कि ये जो अशुद्ध रुधिर है ये महाशिरा के माध्यम से आया और ये कहां आ गया है? ये दाएं अलिंद में आ गया। दायां मतलब अशुद्ध है ना। तो ये आपका शरीर से चला और ये शरीर से जब वापस आ रहा है हृदय की ओर तो ये अशुद्ध है, ठीक है। ये कार्बन डाइऑक्साइड रिच्ड है, इसमें कार्बन डाइऑक्साइड समृद्ध है ये। तो ये आपका आ गया यहाँ पे, कहाँ आया ये? ये आया आपके दाएं निलय में, ठीक है। और दाएं निलय में जब आया तो ये यहाँ आपको दो बार दिखाई, दो जगह दिखाई दे रही होगी ये महाशिरा से आने के लिए, एक ऊपरी हिस्से से और एक ये निचले भाग से। तो एक्चुअली ये ये क्या है कि इसको ऊर्ध्व महाशिरा बोलते हैं और इसको बोलते हैं हम निम्न महाशिरा, और दोनों से ही ये कहाँ आता है? ये दाएं अलिंद में आ जाता है। तो ये दाएं अलिंद में आ गया, ठीक है। तो ये हमारी स्टेप फाइव कि हम आए महाशिरा से, ये शरीर से महाशिरा के माध्यम से आए और कहाँ आ गए हम? ये दाएं अलिंद में आ गया। स्टेप फाइव सिक्स एक साथ मैंने लिख दिए फाइव सिक्स कि महाशिरा के माध्यम से ये शरीर से जो है, ये महाशिरा के माध्यम से शरीर से जो है कार्बन डाइऑक्साइड प्रचुर रुधिर या अशुद्ध रुधिर जिसको हम कह रहे हैं दाएं अलिंद में आ गया है पाँच और छः। अब यहाँ भी मैं पाँच और छः बता देता हूँ आपको। तो ये पाँच और छः, तो ये यहाँ देखिए ये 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 और ये, तो ये पाँच और छः हो गई, ठीक है ना। तो चलिए अब आपको यहाँ आपको पाँच और छः यहाँ भी स्पष्ट हो गया आपका, ये पाँच हुआ पांच आपके दो दे दिए मैंने, पांच क्यों दो दे दिए? क्योंकि ये महाशिरा आपकी कौन सी हो गई, ये ऊर्ध्व महाशिरा हो गई और ये निम्न महाशिरा हो गई। और ये कहाँ आ गया है, ये रुधिर कहाँ आ गया आपका, दाएं अलिंद में आ गया। ठीक है, अब ये दाएं अलिंद यहां तक पहुंच गए हम, रुधिर दाएं अलिंद में आ गया। अब हमें पता है कि ये जो अशुद्ध रुधिर है और इसको कहाँ जाना पड़ेगा, अब दाएं निलय में। फिर ये पंप होकर किधर जाएगा वापस, हम समझ गए अब ये पंप होकर जाना है फुफ्फुस की तरफ, मतलब लंग्स की तरफ, क्योंकि इसको होना है शुद्ध। तो चलिए अब ये यहां से फिर कहाँ आने वाला है, ये ये दाएं अलिंद से आएगा दाएं निलय में। ठीक है ना। तो अब ये रुधिर तो है अशुद्ध, है ना। तो तो ये ये देखिए अब ये ये अशुद्ध रुधिर दाएं अलिंद से आ जाएगा दाएं निलय में, क्योंकि जैसे ही दाएं अलिंद संकुचित होता है तो अशुद्ध रुधिर उसी समय दाएं निलय में फैलने के कारण उसके अंदर आ जाएगा। तो ये अब आके आपका ये सात नंबर स्टेप हो गई कि ये आपका ये यहां देखिए छः से सात ये हो गया आपका दाएं अलिंद से दाएं निलय में आ गया है। ये देखिए दाएं अलिंद से दाएं निलय में आ गया, तो मैं इसको भी सात नंबर दे देता हूं कि ये दाएं अलिंद से दाएं निलय में आ गया। तो ये अशुद्ध रुधिर जो है ये दाएं अलिंद संकुचित हुआ और दाएं अलिंद के संकुचित होने से अशुद्ध रुधिर उसी समय दाएं निलय के फैलने से उसके अंदर आ गया। अब ये रुधिर तो है अशुद्ध, ठीक है। अब इसका फिर यहां से पंपिंग होना है। अब पंपिंग होके किस साइड जाना, देखिए अब ये ये, ये ऐसे जाएगा, ये ये किधर जाएगा, ये इसको पंप होके अब जाना है फुफ्फुस धमनी। देखिए अब ये फुफ्फुस धमनी की तरफ ये यहां लिखा है, आपको दिखाई दे रहा है, ये फुफ्फुस धमनी की मदद से ये फुफ्फुस लंग्स में जाना है अब इसको। तो फुफ्फुस धमनी की मदद से ये जाएगा फुफ्फुस लंग्स में। तो ये हमारी स्टेप नंबर हो जाएगी आठ। क्यों जाना है? क्योंकि देखिए ये दाएं निलय में, दाएं निलय से अशुद्ध रुधिर आपका, ठीक है, ये सात नंबर स्टेप से देखिए अशुद्ध रुधिर फुफ्फुसी धमनियों की मदद से वापस जाएगा फुफ्फुस के अंदर। यहां देखिए आप, ये सात नंबर में देखिएगा, ये यहां से देखिएगा आप, ये देखिए सात नंबर में ये दायां निलय, इस दायां निलय से अशुद्ध रुधिर देखिए आप फुफ्फुसीय धमनी की मदद से वापस कहां जा रहा है, फुफ्फुस में जा रहा है, लंग्स में जा रहा है, शुद्ध होने के लिए जा रहा है। और फिर आपकी स्टेप वन स्टार्ट हो जाएगी। तो ये लंग्स में जाएगा शुद्ध होने के लिए। तो ये आपकी हो गई स्टेप नंबर आठ कि आपके जो दायां निलय है उससे फुफ्फुसी धमनी की मदद से फुफ्फुस में या लंग्स के लिए चला गया। तो यहां भी देख लीजिए स्टेप नंबर आठ, ये यहां से सात से ये नंबर आपकी हो जाएगी आठ नंबर की। ये फुफ्फुस धमनी की मदद से कहां जा रहा है, फुफ्फुस में जा रहा है, लंग्स की तरफ चला गया। अब हमें बात समझ में आ गई कि फिर लंग्स से वापस आपकी स्टेप नंबर वन स्टार्ट हो जाएगी, लंग्स से आपकी वापस स्टेप नंबर वन स्टार्ट हो जाएगी। तो मतलब हमने ये समझ लिया कुछ, अब वो अब स्टेप नंबर वन स्टार्ट हो जाएगी, मतलब अब आपका हृदय का जो लगातार काम करने का जो पैटर्न है वो वापस शुरू हो गया, one two three four five six seven eight. तो ये जो मैंने आपको पूरा प्रोसीजर बताया, इसमें एक बात समझिएगा कि जब भी जो blood होगा, जो हमारा रुधिर होगा वो फुफ्फुस से अर्थात लंग्स से आएगा, तो वो बाईं साइड आप उसको लाइएगा लेफ्ट में, और वो शुद्ध होगा, ऑक्सीजनित होगा, ऑक्सीजन समृद्ध होगा, ऑक्सीजन रिच्ड होगा, उसमें ऑक्सीजन प्रचुर होगी। और वो लेफ्ट, लेफ्ट बायां शुद्ध, ये याद रखिएगा, लेफ्ट बायां शुद्ध। देखिए आप, ये यहां से आया है वन टू थ्री, ये, ये फुफ्फुस शिराएं ये लेकर आइए फुफ्फुस से, है ना, और ये, ये आपका बायां अलिंद बायां निलय में आया, ये शुद्ध है। तो जब भी आपका यहां से लंग्स से आएगा, जब भी ब्लड फुफ्फुस से या लंग्स से आएगा, वो बाईं साइड में आएगा, वो शुद्ध होगा, वो ऑक्सीजनित होगा, ऑक्सीजन रिच्ड होगा, उसमें ऑक्सीजन प्रचुर होगी। लेफ्ट बायां शुद्ध याद रखिएगा, लेफ्ट बायां शुद्ध। और जब भी ब्लड फुफ्फुस में जाएगा, शरीर से जाएगा, फुफ्फुस में जाएगा, तो वो अशुद्ध होगा, मतलब राइट साइड है ना, तो राइट साइड मतलब दाईं तरफ से, तो वो कार्बन डाइऑक्साइड CO2 प्रचुर होगा, है ना, विऑक्सीकृत होगा, और वो जाएगा किसमें, आपके लंग्स में जाएगा। काई के लिए, किसके लिए, शुद्ध होने के लिए, मतलब वो जाएगा आपका ऑक्सीजनित होने के लिए। तो ये पूरी एक स्टेप है, पूरा एक प्रोसीजर है। ये शरीर को महाधमनी और ये शरीर से महाशिरा, यहां को के बजाय से पढ़िएगा। धन्यवाद। रक्त, ब्लड, जिसे हम रुधिर भी बोलते हैं, रक्त के कार्य, रक्त कणिकाओं के प्रकार, इस पर हम चर्चा करते हैं। रक्त, रुधिर, ब्लड क्या है? रक्त या रुधिर। पहले हमें एक बात समझना होगी, जो जंतु होते हैं उनमें विभिन्न अंगों ऊतकों का जो संयोजन होता है वो एक खास तरह के जंतु ऊतकों की मदद से होता है। मतलब अंग और ऊतकों का जो संयोजन बनता है वो एक खास तरह के, अ, संयोजी ऊतकों से होता है, जिन्हें हम कनेक्टिव टिश्यू बोलते हैं। और जो संयोजी ऊतक होते हैं, जैसे कि ये रक्त है, ब्लड है, इनकी कोशिकाएं आपस में कम जुड़ी होती है, मतलब ये इस तरीके से जुड़ी नहीं होती, बल्कि ये एक, एक स्थान के अंदर, मतलब अंतरकोशिकीय मैट्रिक्स या साधात्री में धसी हुई होती है। और जो मैट्रिक्स होता है वो जेली की तरह तरल होता है, सघन होता है या डेंस हो सकता है। तो ये आपके जो कनेक्टिव टिश्यू या संयोजी ऊतक की खासियत होती है। अब ब्लड की बात कर लें, रक्त की बात कर लें, तो जो रक्त है वो एक तरल संयोजी ऊतक है। मतलब संयोजी ऊतक तो है, पर कैसा है, तरल है, द्रव है। और जो रक्त का तरल मैट्रिक्स भाग होता है, जिसमें ये इस तरीके से कणिकाएं निलंबित होती है, सस्पेंडेड होती है। इस तरल मैट्रिक्स भाग को कहते हैं प्लाज्मा। तो देखिए ये पूरा आपको पीले वाला भाग जो है दिखाई दे रहा होगा, ये प्लाज्मा है। इस प्लाज्मा में लाल रक्त कणिकाएं हैं, देखिए रेड वाली, ठीक है। इसमें श्वेत रक्त कणिकाएं देखिए ये वाली, अलग अलग टाइप्स की, और इसमें प्लेटलेट्स हैं। ये इसके अंदर क्या होते हैं, सस्पेंडेड होते हैं, निलंबित रहते हैं। प्लाज्मा में प्रोटीन होता है, नमक होता है, हार्मोन भी होता है। प्लाज्मा के बारे में आपने अभी कोविड के समय, अभी अब जो हमारा जो संक्रमण चल रहा है उसमें आपने प्लाज्मा के बारे में काफ़ी कुछ सुना होगा। तो जो कोरोना है इस दौर में प्लाज्मा के बारे में जो आपने सुना है, एक्चुअली वो उसमें क्या है कि ये जो प्लाज्मा होता है इसके प्रोटीन में एंटीबॉडीज़ होते हैं जो बीमारियों और संक्रमण के खिलाफ शरीर की रक्षा प्रणाली में मदद करते हैं। और इसी प्लाज्मा का यूज़ आ, किया जा रहा है ये कोविड नाइन्टीन में, इसके उपचार में। तो चलिए अब हम बात कर लेते हैं, वापस अपनी बात पर आ जाते हैं। तो रक्त के तरल मैट्रिक्स भाग को प्लाज्मा कहते हैं और प्लाज्मा में ये लाल रक्त कणिकाएं, आपकी श्वेत रक्त कणिकाएं और प्लेटलेट्स निलंबित होते हैं। प्लाज्मा में प्रोटीन, नमक और हार्मोन भी पाए जाते हैं। एक एक के बारे में बात करें तो सबसे पहले जो इसका भाग है उसमें बात करें तो इसमें लाल रक्त कणिकाएं या कोशिकाएं जिनको हम आरबीसी बोलते हैं, रेड ब्लड सेल्स। लाल रक्त कणिकाएं एक्चुअली क्या है, इरिथ्रोसाइट्स इनको बोला जाता है अंग्रेजी में। और ये ये इस तरीके से देखिए डिस्क के आकार की कोशिकाएं होती है, डिस्क के आकार वाली, और बीच में से ये दबी हुई होती है, मतलब कॉन्केव इनका शेप होता है। इनको माइक्रोस्कोप से आप देख सकते हैं। इनमें क्या होता है कि एक लाल वर्णक होता है, रेड पिगमेंट होता है, और इसको हम हीमोग्लोबिन कहते हैं। उस रेड पिगमेंट को हीमोग्लोबिन क्या करता है, ऑक्सीजन को अपने साथ बाइंड करता है और शरीर के विभिन्न अंगों और विभिन्न अंगों के साथ साथ अंततः कोशिकाओं तक ले जाता है। और इसकी उपस्थिति के कारण ही ब्लड कैसा होता है, लाल होता है। तो ये हीमोग्लोबिन जो है वो ऑक्सीजन को लेकर चलता है और शरीर के सभी अंगों और कोशिकाओं तक इसका परिवहन करता है, ट्रांसपोर्टेशन करता है। तो ये लाल रक्त कणिकाएं जो है इसमें होता है हीमोग्लोबिन, रेड पिगमेंट होता है, लाल वर्णक होता है, याद रखिएगा। दूसरा हमारी जो कोशिकाएं हैं या कणिकाएं वे हैं डब्ल्यूबीसी, वाइट ब्लड सेल्स। इसको अंग्रेजी में ल्यूकोसाइट्स बोलते हैं। ल्यूकोसाइट्स क्या होता है, ये कोशिकाएं उन रोगाणुओं को नष्ट करती जो हमारे शरीर में प्रवेश कर जाते हैं। तो एक्चुअली ये क्या है, ये संक्रमण से लड़ते हैं ल्यूकोसाइट्स और हमें बीमारियों से बचाते हैं। तो ये आ, कई तरह के आ, होते हैं ये, और इनके डिफरेंट वर्क्स होते हैं और ये रोग कारकों को खा जाते हैं। मतलब हमारे शरीर की रक्षा प्रणाली में डब्ल्यूबीसी सैनिक की तरह है। ये गोल आकार के हो सकते हैं या अनियमित आकार के भी होते हैं, इरेगुलर शेप्स भी होता है। इनको भी आप माइक्रोस्कोप की मदद से देख सकते हैं। और एक और हमारा है ये जो वो है पट्टिकाणु या प्लेटलेट्स, जिसको थ्रोम्बोसाइट्स भी बोलते हैं। तो ये तीसरी तरह की कोशिकाएं हैं, प्लेटलेट्स कोशिकाएं होती है। ये इस तरह से छोटी गोलाकार या अंडाकार रंगहीन कोशिकाएं होती है और ये पूरे शरीर में भ्रमण करती है और चोट लगने या कटने के स्थान पर जहाँ पर भी रक्त का स्राव हो रहा होगा तो ये रक्त का थक्का बनाकर उस रक्त स्राव को क्या कर देती है, रोक देती है। तो इस तरीके से ये रक्त कणिकाएं हमारे लिए बहुत काम की है और ये जो रक्त है उसके प्लाज्मा में, उसके मैट्रिक्स भाग में, उसके लिक्विड मैट्रिक्स पार्ट में ये लाल रक्त कणिकाएं आरबीसी, श्वेत रक्त कणिकाएं डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स जो है वो सस्पेंडेड रहते हैं, निलंबित रहते हैं, उसमें रहते हैं और प्लाज्मा में प्रोटीन, नमक और हार्मोन भी होते हैं और ये बड़ी महत्वपूर्ण भूमिका आपकी अदा कर रहे हैं। अलग-अलग इनके रोल्स भी हैं और ब्लड के रूप में एक इनका एक इनकी एक खास भूमिका, मिली-जुली भूमिका भी हो जाती है। तो हमने ब्लड या रक्त के बारे में जो बात समझी वो ये है कि रक्त एक तरल संयोजी ऊतक है जो रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होता है और परिसंचरण तंत्र का क्या है, ये आधार है। और हृदय, अब परिसंचरण तंत्र की बात कर लें थोड़ी सी तो एक, एक लाइन में अपन समझ सकते हैं कि हृदय और रक्त वाहिनियाँ जिसमें रक्त हैं, तो हृदय, रक्त और रक्त वाहिनियाँ कर लें या हृदय और रक्त वाहिनियाँ बाइंड होकर या संयुक्त रूप से हमारे शरीर का जो है परिसंचरण तंत्र बनाती है। और इस परिसंचरण तंत्र का जो पूरा बेस है वो है ब्लड, जो रक्त वाहिनियों में प्रवाहित होता है। रक्त के कई कार्य हैं, इसमें सबसे महत्वपूर्ण रूप से अगर हम कहें, क्योंकि हमारे जीवन का तो आधार है, तो हम कहें कि अगर रक्त के कार्यों को तो एक, अगर मैं चार लाइन में सारे कार्यों को समेटने की कोशिश करूं तो आप रक्त के कार्य को देख सकते हैं कि रक्त अपने साथ विभिन्न पदार्थों मतलब गैसों को, ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, शरीर के पचे हुए भोजन, है ना, हार्मोन और उत्सर्जी पदार्थों का शरीर के एक भाग से दूसरे भाग में संवहन करते हैं। ये क्या करते हैं, भोजन को, भोजन और ऑक्सीजन को सभी कोशिकाओं तक ले जाते हैं और शरीर के सभी भागों से जो अपशिष्ट पदार्थ हैं उनको एकत्र करके यकृत और वृक्क तक उत्सर्जन के लिए पहुंचाते हैं। तो ये रक्त के कार्य हैं। अगर इनको एक कॉम्पैक्ट साइज तरीके से लिखना हो तो आप इस तरीके से लिख सकते हैं कि ये गैसों का, गैसों को शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक ले जाते हैं। शरीर के जो पचे हुए भोजन है उसको सभी कोशिकाओं तक ले जाते हैं, ऑक्सीजन को सभी कोशिकाओं तक ले जाते हैं, हार्मोन्स और उत्सर्जी पदार्थों को भी शरीर के एक भाग से दूसरे भाग तक संवहन करने का काम करते हैं और ये अपशिष्ट पदार्थों का भी निष्कासन करने में मदद करते हैं। तो ये रक्त के कार्य हो गए। और अगर इन्हें एक एक करके भी देखना हो तो रक्त जो है पाचित भोजन को छोटी आंत, है ना, स्मॉल इंटेस्टाइन से शरीर के इंटेस्टाइन से शरीर के अन्य भागों तक ले जाते हैं। तो ये जैसे जो भोजन को ले जाने का काम है उसकी बात हो रही है। और क्या करता है रक्त? रक्त जो है फेफड़ों से ऑक्सीजन को शरीर की कोशिकाओं तक ले जाता है। अब फेफड़ों से ऑक्सीजन को शरीर की कोशिकाओं तक ले जाता है तो फिर क्या करेगा ये? शरीर की कोशिकाओं से क्या होगा? कार्बन डाइऑक्साइड लेकर फेफड़ों तक भी पहुंचा देगा, है ना। तो ये काम भी इसके साथ साथ आप लिख सकते हैं। फिर ये जो है शरीर में से अपशिष्ट पदार्थों को बाहर निकालने और उनके परिवहन का काम करता है, यूरिया आदि को ये निकालता है, ठीक है ना। और ये हार्मोन का शरीर में संवहन करता है। अब ये एक्चुअली हार्मोन का शरीर में संवहन कैसे होता है कि जो अंतःस्रावी ग्रंथियां होती है उससे हार्मोन लेकर ये शरीर में भेजने का काम करता है। और प्रतिरक्षात्मक कार्य भी ये करता है। अभी हमने देखा था इसकी प्रतिरक्षा प्रणाली के बारे में भी, तो ये प्रतिरक्षा कार्य भी करता है। साथ में हमने देखा था कि ये शरीर के ताप नियंत्रण का कार्य भी करता है, तो ताप नियंत्रण का कार्य भी रक्त के माध्यम से होता है। और अगर हम देखें कि ये शरीर के पीएच नियंत्रण का कार्य भी ये करता है, तो अगर आप चाहें तो ताप नियंत्रण के साथ साथ पीएच नियंत्रण का कार्य भी आप इसमें लिख सकते हैं। और शरीर में जल का जो वितरण है वो भी तो रक्त के माध्यम से ही होता है, तो शरीर में पोषक तत्वों को ले जाने का कार्य भी इस रक्त के माध्यम से होता है। तो ये रक्त के विभिन्न कार्य हैं जिन्हें आप दर्शा सकते हैं। धन्यवाद। रक्त और लसिका में अंतर, एक मिनट की ट्रिक, एक मिनट में तैयार हो जाएगा रक्त और लसिका में अंतर, क्लास टेंथ साइंस। देखिए इसके लिए क्या करना है, हमको केवल एक वाक्य याद रखना है। ये देखिए, ये वाक्य है प्रोफेसर रंगलाल ओप्पो। ये देखिए मैंने एक आपको एक चित्र भी यहाँ पर दिया है ताकि आपके दिमाग में वो बन जाए कि प्रोफेसर रंगलाल है और इनके पास ओप्पो मोबाइल है। तो professor Ranglal Oppo, professor Ranglal Oppo अगर आपको याद है तो आप रक्त और लसिका में आसानी से अंतर कर पाएंगे एक मिनट के अंदर। देखिए कैसे, आ, प्रो से प्रोटीन की मात्रा, प्रो से हो गया आपका प्रोटीन की मात्रा, ठीक है। फिर रंग, रंग से हो जाएगा आपका, ये बिल्कुल स्पष्ट रूप से आपने यहां रंग लिख लिया है, ठीक है। फिर तीसरे नंबर पे हो गया है लाल रक्त कणिकाएं। देखिए प्रोफेसर रंगलाल, ये देखिए प्रोफेसर रंगलाल को हमने यहाँ पे बनाया है, तो प्रोफेसर रंगलाल, ये प्रोफेसर रंगलाल हो गया है। और ओप्पो से मतलब ये है कि ऑक्सीजन और पोषक पदार्थ की मात्रा, ये देखिए ये ओ ऑक्सीजन, ये ओ और ये पो, पोषक पदार्थ की मात्रा। तो प्रोफेसर रंगलाल ओप्पो, ये देखिए प्रोफेसर रंगलाल ओप्पो आप याद कर लें तो प्रोफेसर से प्रो से प्रोटीन की मात्रा, रंग से रंग हो गया, लाल बिल्कुल ठीक है, रंग और लाल ऐसा कैसा है, और ओप्पो ऑक्सीजन और पोषक पदार्थ की मात्रा।
जब आप रक्त के अंदर आएंगे तो रक्त में प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है और रंग जो है वो रक्त का गहरे लाल रंग का द्रवीय ऊतक है। रक्त जो है गहरे लाल रंग का द्रवीय ऊतक है और लाल रक्त कणिकाएं इसमें उपस्थित होती है और ऑक्सीजन और पोषक पदार्थ की मात्रा भी क्या होती है, अधिक होती है। तो देखिए अधिक अधिक उपस्थित, मतलब सारे पॉजिटिव साइंस इसके अंदर रहेंगे, अधिक अधिक उपस्थित, ये याद रखने के ट्रिक बता रहा हूं मैं। और रंग कैसा रहता है हमें पता है, रक्त का जो रंग है गहरे लाल रंग का द्रवीय ऊतक है। अब इससे जो विपरीत बातें हैं वो इधर लिख दीजिए, अधिक की जगह कम हो जाएगा और गहरे लाल रंग की जगह रंगहीन हो जाएगा, उपस्थित की जगह अनुपस्थित हो जाएगा और अधिक की जगह कम हो जाएगा। तो ये तो आप वैसे भी इससे तैयार कर लेंगे, मतलब रक्त से आप लसिका को तैयार कर लेंगे। तो इस तरीके से प्रोफेसर रंगलाल ओप्पो से आप यहाँ कर लीजिएगा और सारे पॉजिटिव साइंस इधर दीजिएगा, अधिक अधिक उपस्थित गहरा लाल रंग और यहाँ कम कम अनुपस्थित और रंगहीन। धन्यवाद। धमनी और शिरा में अंतर एक ट्रिक की मदद से। देखिए धमनी और शिरा में वैसे तो हम अंतर बहुत आसानी से कर लेते हैं, पर अगर ट्रिक का उपयोग करें तो हम लोग ध्यान रखेंगे कि भीख की आय रुकी, अभी केवल इतना देख लीजिए, भीख की आय रुकी, तो भी से आप बना लीजिएगा पहला पॉइंट इसका भित्ति, तो भी से भित्ति बन जाएगा, क से कपाट हो जाएगा, तो भी क, क से कपाट हो गया, भी से भित्ति, भीख की छोड़ दीजिए, आय, आय मतलब अब यहां आय से आशय हो जाएगा आपका आयतन से, तो भीख की आय रुकी, रुकी से हो जाएगा रू, रू से रुधिर और की से किधर, तो भी, भी क की आय रू की, भी से भित्ति, क से कपाट, आय आयतन और रुकी से रुधिर किधर। अब देखिए इसमें भीख की आय रुकी से, इसमें देखिएगा धमनी के अंदर भित्ति जो होती है वो मोटी और लचीली होती है और इसमें कपाट नहीं पाए जाते हैं। आयतन जो है इसका, इसके आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होता है और रुधिर इसमें हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक ले जाया जाता है। तो देखिए अगर आप इसमें भीख की आय रुकी कर लेते हैं तो आप ऐसा भी बोल सकते हैं भीख की आय रुकी मोटी, नहीं नहीं हृदय से, तो देखिए भीख की आय रुकी मोटी हो जाएगा और नहीं नहीं हृदय से हो जाएगा। तो इसमें आपको ये वाली भी आसान हो जाएगी फिर लिखने के लिए। तो अगर आप ये याद रख पाएँ तो रख लीजिएगा, अदरवाइज ये पॉइंट अगर याद है तब भी आप इसको लिख पाएंगे। तो भीख की आय रुकी मोटी, नहीं नहीं हृदय से, या फिर भीख की आय रुकी केवल इतना कर लीजिए। अब देखिए यहां आपको क्या करना है कि अगर आपने मोटी और लचीली लिखा है तो पतली और लचीली नहीं लिख दीजिए, जहां नहीं लिखा है वहां पाए जाते हैं, कोई परिवर्तन नहीं तो परिवर्तन होता रहता है। और हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक तो उल्टा कर दीजिए, शरीर से शरीर के विभिन्न अंगों से हृदय तक हो जाएगा। तो हमने जो सीखा वो ये है कि इसकी भित्ति मोटी तथा लचीली होती है, इसमें कपाट नहीं पाए जाते हैं, इसके आयतन में कोई परिवर्तन नहीं होता और ये रुधिर को किधर, हृदय से शरीर के विभिन्न अंगों तक ले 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 जाती है। तो आप भी की आय रुकी से आप कर लीजिए, भी से भित्ति, क से कपाट, आय से आयतन और रुकी से रुधिर किधर। और आप चाहें तो मोटी नहीं नहीं हृदय से भी कर लीजिए तो धमनी का काम भी हो जाएगा। धन्यवाद।
पादप में जल का वहन, जो कि हमें पता है जाइलम की मदद से होता है, और भोजन का स्थानांतरण हम जानते हैं वो फ्लोएम की मदद से होता है। इन्हें हम अलग-अलग अच्छे से समझेंगे कि जल का वहन किस तरह होता है और भोजन का स्थानांतरण किस तरह होता है। पादप में जल और खनिज का वहन, water and minerals transported in plants. तो किस तरीके से प्लांट में वाटर और मिनरल का ट्रांसपोर्टेशन होता है, मतलब किस तरीके से जो पादप होते हैं, प्लांट्स होते हैं, पौधे होते हैं, उनमें जल और खनिज लवण जो है वो नीचे से ऊपर की ओर जाते हैं। वास्तव में क्या है कि जो जटिल स्थायी पादप ऊतक होते हैं वो एक से अधिक प्रकार की कोशिकाओं से मिलकर बने होते हैं और ये सभी एक साथ मिलकर एक यूनिट की तरह काम करते हैं, जैसे जाइलम और फ्लोएम। इन्हें हम संवहन ऊतक भी कहते हैं। तो यहाँ जो भूमिका निभाएगा वो निभाएगा जाइलम, मतलब पादप में जल और खनिज के वहन के लिए जो भूमिका निभाने वाला है वो है जाइलम। जाइलम की जो कोशिकाएं होती हैं उनकी कोशिका भित्ति मोटी होती है और ये जड़ों से जल को लेकर क्या करते हैं, पौधों के विभिन्न भागों तक पहुंचाते हैं। किसके माध्यम से? आ, इसकी जो ट्रैकिड है, इसकी वेसल्स हैं, वाहिनिकाएं और वाहिकाएं, जिनकी संरचना नलिकाकार होती है। और इसमें क्या होता है, जो जल होता है और खनिज होते हैं, जल में घुले हुए जो खनिज होते हैं उनका ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर संवहन होता है। वो जो जाइलम पेरेन्काइमा है वो पार्श्वीय या साइडवे संवहन करता है। तो जो हम बात कर रहे थे कि अब पादप में जल और खनिज का वहन किस तरीके से होता है, तो जो जाइलम ऊतक होता है उसमें जड़ों, तनों और पत्तियों की जो वाहिनिकाएं और वाहिकाएं होती है, ठीक है, ट्रैकिड और वेसल्स आपस में जुड़कर एक जाल बनाती है वाहिकाओं का, जल संवहन वाहिकाओं का, मतलब जल को ले जाने वाली वेसल्स का एक सतत जाल बनाती है। मतलब ये आपका जल को ले जाने वाले ले जाने वाली जो वेसल्स होती है उसका एक कंटिन्यूस या कहते हैं एक कंटिन्यू एक चेन बना देती है, या यूं कहें एक सतत जाल बना देती है जो पादप के सभी भागों से जुड़ी होती है। मतलब जो आपका पौधा होता है उसके सभी भागों से ये जुड़ी होती है। तो हमने जो स्टार्ट किया वो ये है कि जो जाइलम ऊतक होता है उसमें जड़ों, तनों और पत्तियों, अब जड़ कहाँ है, नीचे है, तना कहाँ है, बीच में है, पत्तियाँ इस तरफ ऊपर की तरफ होती हैं, तो उनकी जो वाहिनिकाएँ और वाहिकाएँ होती है, अब हम समझ गए, आपस में जुड़कर जल संवहन वाहिकाओं का एक सतत जाल बनाती है जो पादप के सभी भागों से जुड़ी होती है। अब क्या होगा इससे, अब क्या होता है, जो जड़ों की कोशिकाएँ हैं, सपोज ये यहाँ से देखना हम शुरू करें तो जो जड़ों की कोशिकाएँ हैं, देखिए जड़ों की जो कोशिकाएँ हैं ये मृदा के संपर्क में आएगी, तो वहाँ से ये क्या करती है, एक काल्पनिक चित्र मैंने यहाँ बनाया है कि जो जड़ों की कोशिकाएँ जब ये मृदा के संपर्क में आती है तो वहाँ से ये सक्रियता से आयन प्राप्त करती है। तो उससे क्या होता है कि फिर जो जड़ होती है वो और जो मृदा होती है वो, उनके बीच आयन के सांद्रण में अंतर आ जाता है। ठीक है, क्या कहा मैंने? मैंने कहा कि जड़ों की जो कोशिकाएँ मृदा के संपर्क में रहती है वहाँ से वो सक्रियता से क्या प्राप्त करती, आयन प्राप्त करती। ठीक है, अब इससे क्या होगा, इससे होगा कि जो जड़ और मृदा है उनके बीच आयन सांद्रण में अंतर आ जाएगा, और जब ये आयन सांद्रण में अंतर आएगा तो इस अंतर को समाप्त करने के लिए मृदा से जो जल है वो कहाँ प्रवेश करेगा, जड़ में प्रवेश कर जाएगा। अब जल क्या करेगा, अनवरत गति से क्या होगा, जड़ के ये जल ऊपर जा रहा है तो ये अनवरत गति से क्या करेगा, जड़ के जाइलम में चला जाएगा और जल के स्तंभ का निर्माण करेगा, जो लगातार जल का स्तंभ वाटर कॉलम क्या होगा, ऊपर की ओर धकेला जाएगा। तो इस तरीके से क्या होगा फिर कि ये वाटर कॉलम ऊपर की ओर लगातार धकेला चला जाएगा। ठीक है, हमने एक स्टेप इसकी समझ ली। लेकिन पौधों के जो उच्च भाग होते हैं वहाँ तक इस तरीके से जल को पहुंचाना या जल में घुले हुए खनिजों को पहुंचाना बड़ा मुश्किल है। तो उसके लिए आ, एक आ, जो प्लांट होता है, एक पादप होता है, उसके अंदर वाष्पोत्सर्जन की एक और विधि होती है, क्रिया होती है, और इस क्रिया के द्वारा वो क्या करता है, वाष्पोत्सर्जन के माध्यम से वो जो ये काम नहीं हो पा रहा है ऊपर तक जल और खनिज को ले जाने का काम, वो काम ये यहाँ से इस वाष्पोत्सर्जन के माध्यम से संभव हो पाता है। कैसे हो पाता है कि जो पत्तियों के रंध्र होते हैं, स्टोमेटा जिनको हम कहते हैं, उनके द्वारा क्या होता है, जल की हानि वाष्प के रूप में होती है। इसी को क्या बोलते हैं, वाष्पोत्सर्जन।
अरे आप ऐसा कीजिएगा कि एक प्लास्टिक की थैली जो है वो अच्छे से आ, आ, कोई एक इसकी डाल ले लीजिएगा जिसमें बहुत सारी पत्तियां हों और उन पत्तियों को घेरते हुए एक प्लास्टिक की थैली आप बांध दीजिएगा तो एक दो दिन में या आठ घंटे में आप देखेंगे कि वो पानी से भर जाएगी। मतलब वो पत्तियों के जो रंध्र होते हैं, स्टोमेटा होते हैं, उनके द्वारा जल की क्या होती है, हानि होती है। किस रूप में होती है वो? वाष्प के रूप में होती है। तो ये एक एक्चुअली ये एक नेसेसरी एविल है, मतलब आवश्यक बुराई है पौधों की। अभी देखिए पानी का नुकसान हो रहा है अगर पौधों के द्वारा, आप उसको यहाँ जड़ से पानी दे रहे हैं, वो, वो पानी को इस तरीके से खर्च कर रहा है, तो आप कह सकते हैं ये तो उसकी बुराई है, लेकिन ये आवश्यक बुराई है। इसको बोलते हैं वाष्पोत्सर्जन। तो ये क्या है कि इसमें जो पत्तियों के रंध्र होते हैं, स्टोमेटा होता है, उसके द्वारा जल की हानि वाष्प के रूप में होती है। इसको क्या कहा हमने? वाष्पोत्सर्जन की क्रिया। तब क्या होता है, बड़ी मजेदार बात होती है कि इन पत्तियों के अंदर जो जल का रिप्लेसमेंट होता है, देखिए अब ये यहां से जो जल चला है उसका रिप्लेसमेंट जो है जाइलम वाहिकाओं द्वारा हो जाएगा। अब ये कैसे होता होगा? होता क्या है कि जो, जो कोशिका होती है उससे जो जल के अणुओं का जो वाष्पन होता है, यहां से जब जल के अणुओं का वाष्पन होगा, देखिए जल के अणुओं का जो वाष्पन होगा तो ये इसको कहते हैं एक सकिंग, यहां पर कुछ हो जाएगा, मतलब एक चूषण उत्पन्न करेगा। तो आपको पता है कि जब हम शाही की जो दवात में जब ऊपर से वो रबर वाला जब वो चूषक डालते हैं तो उसको जब हम दबाते हैं तो क्या होता है, दबा के जैसे ही छोड़ते हैं तो शाही क्या होती है, ऊपर चढ़ जाती है। तो यहां भी ठीक वैसा ही कि जब आपने यहां से जल का वाष्पन हुआ तो ये ये पिचक जाएगा, और जैसे ये पिचकेगा और फिर क्या होगा, ये यहां से आपका जल इसके अंदर प्रविष्ट हो जाएगा। तो क्या हुआ, हम समझ गए कि ये क्या करता है, जल को जड़ों में उपस्थित जाइलम कोशिकाओं द्वारा क्या कर लेगा, ऊपर की ओर खींच लेगा। तो जैसे जैसे जल का यहां से वाष्पोत्सर्जन की क्रिया द्वारा वाष्प के रूप में कन्वर्जन होगा, वैसे वैसे ये जल क्या होगा, नीचे से जड़ों जड़ों से किधर चढ़ता जाएगा, ये जल जो है जड़ों में उपस्थित जाइलम कोशिकाओं द्वारा ऊपर खींचता चला जाएगा। तो इस प्रकार जो वाष्पोत्सर्जन है वो जल के अवशोषण तथा जड़ से पत्तियों तक जल और उसमें विलय खनिज लवणों के अपवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट के लिए जिम्मेदार है। तो ये वाष्पोत्सर्जन के कारण एक तो ये है कि जल का अवशोषण हो गया, और जो जड़ें हैं वहां से लेकर पत्तियों तक जल कहां जा रहा है, एक ही दिशा में ऊपर की ओर, और जल और जल में विलय खनिज लवण गति करने लगते हैं। तो इस तरीके से ये जल और जल में जो विलय खनिज लवण है ये ऊपर की ओर मूवमेंट करने लगते हैं। तो अब यहां से हमें दो बातें समझ में आ रही है जाइलम की। एक बात तो हमें यह समझ में आई कि जो प्रारंभिक स्तर पे जो जल खींचा गया था वो तो आयन सांद्रण में अंतर के कारण हुआ था कि वो जो आयंस जो है वो जब जाने लगे तो फिर इन दोनों के बीच में जो आयन के सांद्रण में अंतर आया उसके कारण ये जल ऊपर चला गया और ये एक ऊंचाई तक ऊपर चला भी जाता है। लेकिन अगर इसको इसके शीर्ष भागों तक पहुंचाना तो फिर क्या होता है, एक सेकंड क्रिया और इसके अंदर जुड़ जाती है, वो है वाष्पोत्सर्जन। तो मैं यही कह रहा था कि इसमें दो बातें हो गई। दो बातें क्या हो गई, एक तो आयन सांद्रण में अंतर और एक वाष्पोत्सर्जन। वाष्पोत्सर्जन में क्या हुआ कि ये जल जो है ये स्टोमेटा के द्वारा या पत्तियों के रंध्र के द्वारा वाष्प के रूप में कन्वर्ट हुआ, और फिर जब ये वाष्प के रूप में यहाँ से कन्वर्ट हुआ तो यहाँ ये जो जल के अणु का वाष्पन है ये एक चूषण उत्पन्न करेगा जो जल को जड़ों में उपस्थित जाइलम कोशिकाओं द्वारा ऊपर की ओर खींच लेगा। तो इस तरीके से ये पौधे के शीर्ष भागों में भी क्या होगा, जल और जल में घुले हुए खनिज पहुंच जाएंगे। तो ये हमने इस, इस बात को समझा कि जाइलम द्वारा पौधों में इस तरह से जल और खनिज का एक दिशिक परिवहन होता है। अब हम बात करेंगे कि आ, फिर भोजन का स्थानांतरण कैसे होता है, आइए उसे भी देखते हैं। पादप में भोजन का स्थानांतरण मतलब फूड का ट्रांसपोर्टेशन कैसे होता है प्लांट्स में। तो ये जो आ, आ, जो भोजन का स्थानांतरण होता है वो कैसे होता है, इसको हमें देखना पड़ेगा। तो ये हमें इसके लिए हमें देखिए ये यहाँ हमें थोड़ा सा इसको समझना पड़ेगा कि एक्चुअल होता क्या है कि हमें पता है कि भोजन बनता कहाँ है। तो देखिए भोजन कहाँ बन रहा है, देखिए ये यहाँ अगर अपन देखें तो ये तो पत्तियों में बनता है, है ना, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती। तो उस उसमें प्रकाश संश्लेषण की क्रिया के दौरान जो भोजन बनता है, ठीक है ना, अब वो जो भोजन है उस भोजन को कहाँ जाना चाहिए, वो तो पूरे आ, जो पादप है, प्लांट है, उसमें सभी तरफ जाना चाहिए, ऊपर नीचे दाएं बाएं सब तरफ जाना चाहिए। तो ये जो आ, जो प्रकाश संश्लेषण द्वारा जो बना हुआ उत्पाद है, इसका इसका जाना और इसको स्थानांतरण कहते हैं, और एमिनो अम्ल और अन्य पदार्थों का परिवहन ये फ्लोएम के द्वारा होता है। तो ये जो फ्लोएम ऊतक है उसके द्वारा ये संभव हो पाता है। जाइलम ऊतक में हमने देखा था कि आ, आ, केवल एक दिशा में नीचे से ऊपर की ओर ही जल और जल में घुले खनिज चढ़ते हैं, लेकिन फ्लोएम में पदार्थों का परिवहन दोनों दिशाओं में होगा, मतलब ऊपर से नीचे भी और नीचे से ऊपर भी, दोनों दिशाओं में होता है। तो अब हमें यह समझना पड़ेगा कि ये किस तरीके से ये होता होगा। देखिए एक्चुअल क्या होता है कि जो जो फ्लोएम है उसके द्वारा जो भोजन का, देखिए यहाँ पे पत्तियों में भोजन बन रहा है, मैं यहीं से इसको लेकर चल रहा हूं। तो फ्लोएम है उसके द्वारा जो भोजन या यूं कहें मेनली सुक्रोज, उसका स्थानांतरण ऊर्जा के उपयोग से पूरा होता है। अगर ये ऊर्जा का उपयोग नहीं होता तो फिर ये ट्रांसफर संभव नहीं है। तो ये ऊर्जा के उपयोग से इसका स्थानांतरण होता है। कैसे कि एटीपी से जो ऊर्जा मिलती है उसका उपयोग करके जो है पौधों की पत्तियों में बना हुआ भोजन क्या करता है, फ्लोएम ऊतक की जो चालनी नलिकाएं हैं उसके अंदर प्रवेश कर जाता है। देखिए चालनी नलिकाएं, तो फ्लोएम ऊतक की चालनी नलिकाओं में यहाँ ये प्रवेश कर जाता है। तो ये ऐसा एक फ्लोएम ऊतक के साथ में स्टार्ट करता होगा, है ना, और फिर वो उसके समीपस्थ फ्लोएम ऊतक में उसका प्रवेश होता होगा। तो क्या कहा हमने कि जो एटीपी से मिली हुई ऊर्जा है उसका उपयोग कर पौधों की पत्तियों में बना हुआ जो भोजन है वो क्या कहाँ प्रवेश कर जाता है, फ्लोएम ऊतक की चालनी नलिकाओं में प्रवेश कर जाता है। अब क्या होता है, जब इसमें प्रवेश कर जाता है तो क्या हुआ, परासरण की प्रक्रिया होगी और जो शर्करा युक्त जल है वो भी कहाँ आ गया, चालनी नलिका में आ गया। अब शर्करा युक्त जल चालनी नलिका में कहाँ से आ गया, देखिए आप, एक्चुअल क्या हुआ कि जब ये आपका पत्तियों में बना हुआ जो भोजन है, है ना, ये आप जिसको कह रहे हैं सुक्रोज, ये जब चालनी नलिका में आता है तो यहां आप ये ये आपका फ्लोएम सेक्शन है, अब यहां ये जाइलम, तो ये होता क्या है कि जब ये यहां आता है, जब सुक्रोज यहां आता है तो यहां क्या होता है कि ये सुक्रोज की सांद्रता बढ़ गई। अब क्या हुआ, यहां से जो जाइलम से जो जल है वो यहां ट्रांसफर होगा परासरण की क्रिया द्वारा। तो ये जो है पानी के जो अणु हैं वो जाइलम से फ्लोएम में प्रवेश कर जाएंगे। तो इस कारण से क्या होगा कि जो जल के अणु हैं वो यहां प्रवेश कर गए, तो अब क्या हुआ, अब सुक्रोज के साथ कौन मिल गया, जल भी मिल गया, तो ये हो गया आपका शर्करा युक्त जल, तो ये चालनी नलिका में प्रवेश कर गया। अब जब ये यहां जल और आपका शर्करा युक्त जल जब इसके अंदर प्रवेश करता है तो फ्लोएम ऊतक में प्रेशर बढ़ता है। अब आपको पता है कि जब प्रेशर बढ़ेगा तो क्या होगा, जो हाई प्रेशर होगा वहां से वो किधर जाएगा, भोजन लो प्रेशर की ओर जाएगा। तो ये शर्करा युक्त जल जो है वो किधर जाएगा, लो प्रेशर वाले हिस्सों में जाएगा। तो लो प्रेशर वाले हिस्सों में जाएगा मतलब वो क्या होगा, पौधों के सभी हिस्सों में भोजन के रूप में वो पहुंचता चला जाएगा। तो यहाँ ये जो आप इस बात को महत्वपूर्ण रूप से समझना पड़ेगा कि फ्लोएम ऊतक में जो प्रेशर बढ़ता है तो उसमें बना हुआ जो हाई प्रेशर है वो पौधों के लो प्रेशर वाले अन्य सभी हिस्सों में भोजन पहुंचाने का काम करेगा। तो इस प्रकार फ्लोएम ऊतक के माध्यम से पौधों के विभिन्न हिस्सों में भोजन को पहुंचाया जाता है। तो हमने दो बातें यहां समझी। एक बात हमने ये समझी कि जो जाइलम है वो जल और जल में घुले हुए खनिजों को आ, एक दिशा में ऊपर की ओर उसका वहन करता है, उसको भेजता है। और जो फ्लोएम होता है उसमें पदार्थों का परिवहन, भोजन का परिवहन, जिसको स्थानांतरण कहते हैं, वो दोनों दिशाओं में होता है। धन्यवाद। जाइलम और फ्लोएम में क्या अंतर है, या जाइलम और फ्लोएम में पदार्थों के परिवहन में या ट्रांसपोर्टेशन में क्या फ़र्क है? तो इसमें ये nine tenth science, eleven twelfth biology और जीके की दृष्टि से भी बहुत महत्वपूर्ण है कि ये जाइलम क्या काम करता है कि जल, जड़ से जो है जल और उसमें घुले हुए खनिज लवणों का परिवहन पत्तियों और पादप के अन्य भागों में करते हैं। तो जल और खनिज का परिवहन करते हैं और केवल एक ही दिशा में करते हैं, किधर? ऊपर की ओर। तो ये पदार्थों का परिवहन केवल एक ऊपरी दिशा में करते हैं और ये जो परिवहन होता है ये वाहिकाओं और वाहिनियों के द्वारा होता है। और इसमें इसमें जो अधिकतर जो कोशिकाएं हैं जाइलम में, मतलब अधिकतर कोशिकाएं जो है वो मृत होती है। तो इनमें से अधिकतर कोशिकाएं क्या है? मृत है। जबकि फ्लोएम के अंदर ये पत्तियों से भोज्य पदार्थों का जो परिवहन है वो पादप के अन्य भागों में करते हैं। तो ये भोज्य पदार्थों का परिवहन करते हैं। वो क्या करते हैं? जल और खनिज का परिवहन करते हैं, खनिज लवण का। और ये भोज्य पदार्थों का करते हैं। कौन? फ्लोएम। ये ऑब्जेक्टिव में भी याद रखिएगा कि जाइलम जल और खनिज और फ्लोएम भोज्य पदार्थ, ठीक है। और ये पदार्थों का परिवहन सभी संभव दिशाओं में करते हैं। मतलब जब पत्ती से भोजन बनता है तो ऊपर भी जाता है, नीचे भी जाता है, ठीक है। और इसमें जो परिवहन है वो चालनी ट्यूब्स के द्वारा होता है। और आ, अगर फ्लोएम रेशो को छोड़ दें तो ये कोशिकाएं अधिकांशतः क्या हैं, ये फ्लोएम रेशो को छोड़कर ये कोशिकाएं जीवित कोशिकाएं होती है। आज हम मानव उत्सर्जन तंत्र का नामांकित चित्र बनाएंगे और स्टेप बाय स्टेप हम उसको समझेंगे। बहुत आसानी से चित्र बनाना सिखाऊंगा, बस आप इसको फॉलो करते जाइएगा स्टेप बाय स्टेप। तो सबसे पहले हमको क्या करना चाहिए कि इस तरीके से ये एक स्ट्रक्चर हमको बनाना चाहिए और ये हमारा स्ट्रक्चर बन जाएगा महाशिरा का। तो महाशिरा के स्ट्रक्चर के लिए इस तरह की तैयारी हमको पहले करना चाहिए, ठीक है ना। तो ये जैसे आपका जो कोई घूमने वाली जो चेयर होती है उसका जो निचला सिरा होता है, जहाँ उस वो वो वाला जो हिस्सा है, उस तरह से आपको यहाँ महाशिरा और उसकी बगल में इस तरीके से महाधमनी को आ, तैयार करना चाहिए। तो ये अगर स्ट्रक्चर आपका आपने तैयार कर लिया तो ये कुछ इस तरीके से हो जाएगा। देखिए आप, ये आपका हो गया, ये यहाँ आपकी बन जाएगी, ये नीली वाली जो है आपकी बन जाएगी ये महाशिरा और लाल वाली बन जाएगी आपकी महाधमनी। और यहाँ आप इनको रबर से थोड़ा सा मिटाकर कुछ इस तरीके से कर लीजिएगा। अब वो ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि इनको हमें वृक्क से जोड़ना पड़ेगा। तो आपका एक जोड़ी इसमें वृक्क भी होता है, हमें पता है। तो जो आपकी ये वाली जो नीला वाला आपको दिखाई दे रहा है, इस नीली वाली को आप क्या करेंगे कि वृक्क शिराओं से जोड़ेंगे। तो देखिए मैं यहाँ जोड़ रहा हूँ, आप ध्यान से देखिए किस तरीके से जोड़ेंगे। ये देखिए इस तरीके से आप वृक्क शिरा से इसको जोड़ेंगे, बहुत आसान है। देखिए ये वाला हिस्सा यहाँ से जोड़ लिया, आप यहाँ से भी जोड़ दीजिए, तो यहाँ से भी आप वृक्क शिरा से इसको जोड़ दीजिए, तो इस तरीके से आपकी ये वृक्क शिराएं भी तैयार हो जाएगी। ठीक है, अब वृक्क धमनी बनाना है तो वृक्क धमनी तो ये यहाँ से देखिए, अब इनको जोड़ना है यहाँ इस तरीके से, ये ऐसे, ये यहाँ वृक्क ध्वनि, जैसे यहाँ वृक्क शिरा बनी वैसे यहाँ पे वृक्क धमनी बन जाएगी। ठीक है, तो अब वृक्क धमनी बनाने के लिए ये इस तरीके से यहाँ से निकालिएगा आप, है ना, तो वो निकल कर कहाँ आएगी, यहाँ आएगी, है ना। तो यहाँ उसको, यहाँ ये लाइन बिल्कुल सीधी रहेगी, फ्लैट, मतलब इसमें कोई भी गैप नहीं है ना। देखिए अब मैं आपको ध्यान से देखिएगा, तो ये इस तरीके से चलकर कहाँ तक जाएगी, ये ये यहाँ तक, ये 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 देखिए, ये यहाँ से निकल के यहाँ आ गई है, और एक ये यहाँ से निकल कर यहाँ आएगी, तो ये आपकी हो गई, ये क्या बन रही है आपकी वृक्क शिरा। जैसा इस तरफ किया आपने वैसा ही इस तरफ कर दीजिए, तो यहाँ कर दीजिए, तो ये आपकी वृक्क शिरा भी कंप्लीट हो जाएगी। और मैंने अभी जैसे कहा कि इनको वृक्क से जोड़ते हैं, तो देखिए आप, आप देखिए इस स्ट्रक्चर में देखिए, ये नीले वाले स्ट्रक्चर में देखिए पूरा ये नीला जो स्ट्रक्चर है महाशिरा का है, और ये वाला जो हिस्सा है ये क्या है आपकी वृक्क शिराएं हैं, हो गई। और ये लाल वाला जो स्ट्रक्चर है आपका क्या है, महाधमनी है, और ये आपकी जो है क्या हो गई है, ये वृक्क धमनियाँ, वृक्क धमनियाँ हो गई। तो इस तरीके से आपका ये ये वाला स्ट्रक्चर रेडी हो जाएगा। अब आपकी, आपको पता है कि ये जो वृक्क धमनी और वृक्क शिरा किस में जाते हैं, ये एक जोड़ी वृक्क होते हैं उसमें जाते हैं। तो उसको बनाने के लिए आपको क्या करना चाहिए, इस तरीके से यहाँ देखिए ये सेम के बीच की आकृति के वृक्क को आपको रेडी करना चाहिए। और साथ में जो मूत्राशय का शेप होगा वो कुछ इस तरीके से आपको तैयार करना है। तो ये आपके बेसिक स्ट्रक्चर एक बार आपका बन गया तो आप मानव उत्सर्जन तंत्र को बहुत अच्छे से बना पाएंगे। चलिए आइए इसको बना लेते हैं और नामांकन भी कर लेंगे। तो सबसे पहले जैसा कि मैंने आपको बताया था कि ये वाला स्ट्रक्चर अगर आपका रेडी हो गया, ठीक है, तो ये लाल वाली आपकी क्या है, ये है महाधमनी, और ये है आपकी नीली वाली क्या हो गई, महाशिरा हो गई। और इनको वृक्क से जोड़ने के लिए हमने क्या किया कि ये आपकी यहाँ से ये बाईं वृक्क धमनी बन गई और ये बाईं वृक्क धमनी है ना। अब दाईं वाली को आपको लिखना नहीं, मतलब नामांकन में नहीं लिखना है, लेकिन ये वृक्क धमनी आपने निकाल दी है, ठीक है। और ये यहाँ पर आपने क्या किया, शिरा से भी आपने क्या किया, ये वृक्क शिरा को निकाल दिया है। अब इनको किससे जोड़ेंगे, इनको वृक्क से जोड़ना है। तो दोनों तरफ आप क्या करेंगे, वृक्क से इसको जोड़ेंगे इस तरीके से। देखिए वृक्क से जोड़ दिया मैंने, इधर भी क्योंकि एक जोड़ी वृक्क होता है तो इधर भी जोड़ दीजिए। और ये वाले साइड को इस वाले साइड से थोड़ा सा ऊपर रखा, देखिए तो उसकी वो, वो टेक्निक अपने आप हो जाएगी। जी आप अगर मेरे चित्र को फॉलो करेंगे तो अपने आप ही ऊपर चला जाएगा। तो ये आपके हो गए, ठीक है, ये एक जोड़ी आपका वृक्क भी रेडी हो गया। अब उसके बाद आप क्या करेंगे, देखिए यहाँ से अब आपको क्या करना है, ये यहाँ से इस तरीके से ये मूत्रवाहिनी को लेकर आना है। ये स्ट्रक्चर देखिए, और इस तरी इस तरफ से भी आप वैसा ही करेंगे, है ना। तो ये आप इसको मूत्रवाहिनी को लेकर आए और ये मूत्रवाहिनी को लेकर आप कहाँ जाएंगे, अभी मैंने जो चित्र आपको बताया था कि ये मूत्राशय में ले जाएंगे, तो आप इसको मूत्राशय में ले जाइए और मूत्राशय में ले जाने के बाद में ये यहाँ आपका ये मूत्र मार्ग में चला जाएगा। तो इस तरीके से आपका ये मानव उत्सर्जन तंत्र का चित्र बनेगा। बहुत आ, अच्छे से आपको इसका नामांकन भी करना है। तो सबसे पहले नामांकन में आपने जो बनाया था वहीं से शुरू कीजिएगा। इसको ये क्या है, याद आ रहा है आपको? ये लाल जो रंग से हमने तैयार किया था इसको हमने कहा था महाधमनी, और ये जो नीले से हमने तैयार किया था इसको हमने कहा था महाशिरा। अब महाधमनी और महाशिरा बनने के बाद क्या किया था, याद है आपको कि ये वाली जो हमने क्या किया था, वृक्क धमनी और वृक्क शिरा को हमने बनाया था। तो ये आपकी बाईं वृक्क धमनी हो गई और ये बाईं वृक्क शिरा हो गई। बाईं साइड के नाम लिख लीजिए, दाईं साइड के नाम लिखने की जरूरत नहीं। और ये क्या है आपका, ये वृक्क है, तो ये आप इसको वृक्क लिख दीजिए। और कौन सा वृक्क है, बायां वृक्क है। दाएं में आपको जा, जाकर लिखने की जरूरत नहीं, जैसा बायां है वैसा ही दायां है। तो जब नामांकन करेंगे आप तो बाईं साइड का नामांकन कर लीजिए। आपकी ncert की बुक में सारे नामांकन बाईं साइड के करके दिए हुए हैं। तो चलिए अब ये वाला आप, आपको मालूम है क्या है ये, ये है आपका बाईं वृक्क धमनी है, ठीक है। और ये वाला क्या है आपका, ये बाईं वृक्क शिरा है, इसको भी लिख दीजिए। तो ये बाईं वृक्क शिरा हो गई आपकी। फिर नेक्स्ट नामांकन आपका क्या है, नेक्स्ट नामांकन आपको पता ही है यहाँ है। और ये नामांकन क्या है, इसका नाम आपने क्या दिया था, इसका नाम दिया था मूत्रवाहिनी। लेकिन ये मूत्रवाहिनी बाईं साइड की है तो बाईं मूत्रवाहिनी, मतलब ये बाएं साइड के जितने भी इन सब में बायां आपको लिखना है, ठीक है। ये ऑटोमेटिक दायां अंडरस्टूड है, ठीक है। अब ये यहाँ आपको पता है ये क्या है, ये एक मूत्राशय है, तो ये आप इसको लिख देंगे मूत्राशय, ठीक है। और उसके बाद में लास्ट में आपका ये यहाँ हो जाएगा मूत्रमार्ग। और इस प्रकार से आपका जो उत्सर्जन तंत्र है उसका चित्र पूर्ण हो जाएगा। धन्यवाद।